ये
एंड कहाँ था ये?
2017, 16 17 in Kargil.
Oh वाह।
ओ।
अभी अभी वीडियो प्ले वीडियो प्ले करेंगे सर तो सभी
ये uh,
एंड कहाँ था ये?
देखेंगे।
Oh wow.
वहाँ पे माइनस ट्वेंटी डिग्री तक uh, मैंने uh, वहाँ पे uh, था जब डाउन जाता है।
ओ ओ। तो निशी सर आप प्ले कर रहे हैं वीडियो अभी?
हाँ जस्ट करूँ?
हाँ जी सर कीजिए।
भूतपूर्व भारतीय सैनिक व मौजूदा कलाकार Achintya Hazra. 23 दिसंबर 1982 कोलकाता के गांव बितई में हुआ जन्म। कला की तरफ रुझान तो बचपन से ही था, पर पारिवारिक स्थितियों के चलते भारतीय सेना में भर्ती होने का निर्णय लिया। कुछ वक्त बाद 2004 में प्रेम विवाह श्रीमती सीमा हाजरा से हुआ और 2006 में पहली बेटी सिमरन और 2011 में सिंधुजा हाजरा का जन्म हुआ। लेकिन फौज में रहते हुए भी इन्होंने कला की चिंगारी को जगाए रखा। भारतीय सेना के सेवा के आखिरी सालों में इन्होंने कला गतिविधियों में बढ़ चढ़कर भाग लेना शुरू कर दिया, चाहे फिर वो कला प्रदर्शनी हो या फिर कार्यशाला। सेवानिवृत्ति होने के पहले से ही इन्होंने कला जगत में अपनी मौजूदगी का एहसास करा दिया था। 4 दिसंबर 2019 में भारतीय सेना से सेवानिवृत्ति हासिल कर अपना आगे का जीवन कला के प्रति समर्पित कर दिया। इस दौरान I W S के स्टेट हेड भी रहे और फेब्रियानो जैसी कला संस्थाओं से जुड़े। अनगिनत राष्ट्रीय व अंतर्राष्ट्रीय कला प्रदर्शनियों और कार्यशालाओं में भाग लिया। एक्रेलिक, ऑयल और वाटर कलर माध्यम में काम करते हुए विषय की बात करें तो हर फरमोला की उपाधि कोई अतिशयोक्ति नहीं होगी। चाहे विषय फौज के टैंकर हों या स्कल्पचर, स्टिल लाइफ या पोर्ट्रेट, फ्लोरल या लैंडस्केप, हर विषय में इनको महारत हासिल है। इस कला यात्रा में नया मोड़ तब आया जब साथी कलाकार श्रीमान Nishikant Palande जी के साथ मिलकर कला संस्था Kalaarambh का गठन हुआ, जो अभी तक देश के विभिन्न राज्यों जैसे महाराष्ट्र, उत्तर प्रदेश, राजस्थान, कश्मीर, कोलकाता, हिमाचल जैसे राज्यों में जाकर कार्यशालाएं कर चुके हैं। वह स्कॉलरशिप और कंपटीशन और कला से संबंधित बाकी गतिविधियों में निस्वार्थ भाव से समर्पित है। इस दौरान बहुत उतार चढ़ाव भी आए, परंतु एक फौजी का हौसला और परिवार के प्रोत्साहन और साथ के चलते मुश्किल परिस्थितियों में भी डटे रहे। ऐसे में मुझे एक छोटे से कवि की कुछ पंक्तियां याद आती हैं।
देरी से हूँ पर हूँ राह पर उस मंजिल की ओर जिसे अक्सर मैं सपनों में देखा करता हूँ। इसी के साथ Kalaarambh परिवार आपको जन्मदिन की हार्दिक बधाई देता है और उज्जवल भविष्य की कामना करता है।
वाह सुपर।
Happy birthday sir. और इसी के साथ इसी के साथ अभी जो केक है सर, कनिष्ठा को स्पॉटलाइट कीजिएगा।
उस, उनको क्यों करना है, केक को करना पड़ेगा।
<laughs> कनिष्ठा।
यस।
क्या बात है।
स्पेशल केक है और इसमें आर्मी और जो आर्ट लाइफ है दोनों को दोनों को इस थीम पे बनाया गया है कि दोनों को मिलाया गया है।
वाह, वेरी नाइस।
अरे केक कट सर।
अचिंत्य सर आप म्यूट हैं, प्लीज अनम्यूट
सर आप म्यूट हैं Achintya sir.
Yes.
Okay okay okay, thank you. मैं ये कह रहा था कि आ, सब यहीं पे बुला लेते तो ठीक था। <laughs> Thank you so much.
Kanishtha front से फ्रंट से दिखाओ थोड़ा, टॉप व्यू देख लिया, थोड़ा फ्रंट से दिखाओ सर को।
ठीक है।
Indian army.
क्या बात है।
क्या चिंते सर खड़े हैं,
फुल तैयारी।
क्या बात।
तो अभी केक कट करेंगे। कनिष्ठा आग आग लगा दो।
यस सर। Yes sir.
अभी तो अभी, अभी
सर आग बुझाएंगे आज।
अभी मैं नहीं बोलता, मेरे स्टूडेंट लोग बोलने लगे। अभी तो सर आपको आग लगाना है।
सब गाना गाएंगे हैप्पी बर्थडे फिर मैं।
चलो अभी आग आग, आग, आग बुझाइए
सर, आग बुझाओ आज।
चलो।
Happy birthday.
Happy birthday to you.
Happy
Happy birthday to you.
Happy birthday.
Happy birthday, dear Achintya sir. Happy birthday to you.
Thank you.
बार बार दिन ये आए, बार बार दिल ये गाए, तुम जियो हजारों साल, ये मेरी है आरज़ू। Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday to Achintya sir, happy birthday to you.
sir आपकी तरफ से थोड़ा
वाह लक्ष्मी जी, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया Lakshmi ji.
Sure sure sure.
Hi Gul.
बहुत बढ़िया।
ये तो इसी मौके पे बहुत सारे लोग आ चुके हैं, आपको सबको मालूम है कि Kalaarambh का ये प्रवास आपके साथ ही स्टार्ट हुआ है। बहुत एकदम पुणे से स्टार्ट हुआ, अभी तक वो चल ही रहा है, इन फ्यूचर और भी चलता रहेगा।
Yes.
ये बर्थडे मनाते रहेंगे हर किसी के, क्योंकि ये मौका है हर किसी के साथ सेलिब्रेट करने का, एक फैमिली की तरह जीने का। जो भी हमसे जुड़ता है, हम एक वही जानते हैं कि हम सब अपना एक क्लोज फैमिलीज है। जो जुड़ नहीं पाया वो भी हमारी फैमिलीज है, क्योंकि उनके कुछ रीजन हो सकते हैं, लेकिन हमेशा ट्राई करते हैं हम ऑफलाइन ऑनलाइन, बस हम एक जुड़े रहे एक दूसरे के साथ, क्योंकि जो हमारे पास जो इंस्पायरेशन है, जो अचिंत्य सर का जो जर्नी है, तो अभी कोई नहीं कह सकता कि यार मुझे तो ये नहीं मिला, मुझे ये ये करना था, वो करना था, मुझे ये ये चाहता था। मतलब आप देख सकते हैं कि वो एक फील्ड से लेके फिर आप उन्होंने खुद के दम पे अभी उन्होंने इतना अच्छा मौका हासिल किया है, तो आप तो आपके पास तो बहुत सारा समय है, तो आप काम करते रहिए, आप डेफिनेटली कुछ ना कुछ मकाम पहुँच सकते हैं। और इसी मौके पे मैं जैसे हम बातें करते रहते, टाइम पास करते रहते, तो आप बातें करते रहिए। मैं उनका ऑयल painting का पोर्ट्रेट भी मैं उनका ट्राई करूंगा आज। कैरेक्टर आए ना आए तो माफ कर लीजिए, लेकिन एक प्रयास रहेगा आज का ऑयल painting का। तो तब तक
आपने आपने आ, इतना सोचा है कि मैं क्या बोलूं अभी मेरे लिए सर लफ्ज कम पड़ रहा है। और मैं
मैं हर किसी को समय दूंगा उनके बारे में बात करने का, क्योंकि ये बहुत लंबा सेशन चलने वाला है। जिसको भी मन खोल के बात करना है अचिंत्य सर के बारे में, बिंदास आप बात कर सकते हैं। तो मैं मैं तैयारी में जुड़ता हूँ, कुल साहब आगे ले सकते
हाँ, ये बिल्कुल ऐसा ऑफिशियल वो नहीं रहेगा, कोई लिमिटेशन नहीं है, कोई टॉपिक नहीं है, कुछ नहीं है। किसी को जो बोलना है, जो शेयर करना है, जो सर से पूछना है, सर की, सर की लाइफ के बारे में, सर के जर्नी के बारे में, सर के स्पेशल मोमेंट्स, जो भी पूछना है आप बिंदास पूछिए। कोई भी पूछे, खुद पूछे माइक ऑन करके, कोई कमेंट करने की जरूरत नहीं है, कोई कमेंट नहीं पड़ेगा आज। वंशिका और कनिष्ठा किसी के कमेंट नहीं पढ़ने हैं आज, सभी को खुद बोलना पड़ेगा।
गुड इवनिंग सर, शुरुआत मैं करता हूँ।
हाँ।
Yes sir.
Ketan ji.
<laughs> हाँ, कभी बात करने की कोशिश नहीं करता हूँ मैं, लेकिन आज जरूर बात करना चाहूंगा। आ, मुझे हर वक्त लगता था कि ये, आ, रणगाड़े के ऊपर बैठे रहते थे या रणगाड़ों के कभी भी इनके पास में ये painting बनाते हैं, तो एक्चुअली उनको जरूरत नहीं थी, क्योंकि उनका जूता ही इतना बड़ा है कि पाकिस्तानियों को या दुश्मनों के लिए काफी था। तो मुझे ऐसे ऑलवेज लगते रहा कि ये बंदा अगर अपना जूता भी फेंक के मारे ना तो भी दुश्मन भाग जाए। तो sir, happy birthday to you.
Thank you sir.
मुझे बहुत आनंद हुआ कि मैं इसमें शामिल हो चुका और आपको बधाई दे पाया। Thank you sir.
Thank you, thank you,
Happy birthday sir.
thank you. इसे जो जूते से मुझे एक या, याद आया क्योंकि आ, बहुत सारे एक्चुअली उस समय मतलब वो एक लाइफ था।
Treat
थोड़ा बहुत आज तो गप कर ही सकते, थोड़ा सा अपने उस समय की कुछ बातें शेयर कर ही सकते।
हाँ।
जैसे एक दिन ऑपरेशन में जा रहा था मैं, तो वहाँ पे आपको मालूम ही वहाँ का सिचुएशन, खास करके जो जे एंड के के अंदर, तो जूते के जूते में क्या होता है कि जब हम ऑपरेशन में चलते हैं, और क्या होता था कि मैं एक्चुअली मैं गाइड चलता था, मैं तो गाइड में तो आगे चलना, तो मेरे साथ और एक राजस्थान का दोस्त था, थोड़ा सा सिक्योरिटी है बट कोई बात नहीं, इतना तो शेयर कर ही सकते हैं अभी। तो उस समय क्या था कि हमारा एम था कि पहला गोली मतलब यहाँ पे नहीं या, या यहाँ पे नहीं लगना चाहिए, कि आसपास लगे तो दूसरा गोली पे उसको गिराने का है। मतलब एक बिल्कुल रॉ बात कर रहा हूँ, है मैं वही था और अंदर से वही है। और वाकई मतलब अगर गोली यहाँ पे नहीं लगा पहला गोली तो दूसरा मौका नहीं देंगे। तो ऐसे में क्या होता है, जो जूते की बात आ रहा है कि जूते में जरा सा आहट आते ही तो मतलब मालूम चल सकता है ना। तो आप मानोगे नहीं, उस जूते के ऊपर भी हमें वो सॉक्स डालना पड़ता था ताकि वो जरा सा आहट ना आए, थोड़ा सा नरम हो जाए ना और ज्यादा।
ओ, ओ।
तो ये था सिचुएशन, ऐसा भी सिचुएशन था ऑपरेशन के समय। और भी इससे इस तरह से बहुत सारे किस्से हैं। चलिए आगे बढ़ते। Thank you so much.
Sir किस उम्र में आप किस उम्र में आर्मी में चले गए?
मैं 19 इयर्स में ज्वाइन किया था, 19 साल में।
सर कौन से बटालियन से थे आप?
ओके।
आ, मैं नाम नंबर नहीं ले सकता, मैं आर्टिलरी में था।
आर्टिलरी में।
हाँ।
क्योंकि मेरे पापा भी थे, आर्मी में थे तो।
ओके ओके जी।
तो आर्टिलरी में थे तो मतलब आप गोले दागते थे, है ना?
हाँ यस, तो मेरा एक्चुअली मैं गनर था।
सर कर रहे हो?
गनर का काम ही था ये फायर करना, और इससे रिलेट भी आप पीछे भी मैं एक उसमें भी शेयर किया था कि मुझे एक्चुअली गैलेंट्री अवार्ड भी मिला है, जो कि काफ़ी अच्छा रहता है थोड़ा गैलेंट्री अवार्ड इस आर्मी लाइफ में भी, तो भी मुझे अचीव हुआ था। और इस तरह से बहुत सारे अवार्ड है, बट वो गैलेंट्री अवार्ड है काफ़ी थोड़ा सा हाई है, वो मैं इसलिए शेयर कर रहा हूँ आपको। और मैंने रहा जे एंड के में भी बहुत साल रहा, कम से कम 7-8 साल जे एंड के में रहा। उसके बाद पंजाब, राजस्थान इधर रहा हम, जैसे कि अरुणाचल, आसाम में, फिरोजपुर, ये पंजाब पड़ जाता है, ये सब एरिया। तो आर्टिलरी जहाँ जहाँ मतलब आप देखेंगे जहाँ आर्टिलरी ज़्यादा है उस एरिया में हमारा डिप्लॉयमेंट ज़्यादा था, मतलब रेजिमेंट ज़्यादा था।
ऐसे ऐसे मैं भी देख रहा हूँ आप लोगों को। <laughs> हेलो मैम, कृपा मैम, विक्रम सर नमस्कार।
Happy birthday.
Thank you, thank you. <laughs>
Birthday boy,
Thank you sir. <laughs>
many many happy returns of the day आपको, और हमारी तरफ से बहुत सारी शुभकामनाएँ।
जी जी।
बस इसी तरह आग लगाते रहो,
<laughs>
हम फूंक मारने आ जाएँगे।
<laughs> हवा हवा देने ताकि और ज्यादा जले।
<laughs> हवा देने, हवा।
हाँ, हवा देने।
<laughs> बाय द वे,
आ,
बट सर
आपने फूंक मारा कि नहीं आज केक के ऊपर?
हाँ हाँ। <laughs> मार दिया।
केक कट था?
आज सर को आग लगानी पड़ी।
यहाँ पर भी मारा अभी। <laughs>
<laughs>
ओके, तो आ, आ, मैं कोल्स ये आ, निशी जी का भी थोड़ा सा शायद ये कर दीजिए। हाँ है ना, ठीक है, ओके परफेक्ट।
नहीं, आप बोलते रहिए, तो आप हमारा टेंशन।
निशी सर, कौन सा ब्रश यूज कर रहे हो, कौन से कलर, कौन सा आपका ब्रांड का कैनवास है?
ओ, आप गए बाहर में फिर।
आज आज निशी से कोई नहीं बात करेंगे, निशी सर से सब मेरे से बात ऐसा ही है क्या?
<laughs>
<laughs>
अच्छा। <clears throat> तो सर वो सारे क्यूरियस थे, मुझे पर्सनल मैसेज करके बोल रहे थे कि हम तो पूछेंगे नहीं, आप ही पूछ लेना।
क्या क्या
तो सब ये, ये अचिंत्य सर से कुछ क्वेश्चन पूछना चाह रहे थे, तो शाई फील कर रहे थे, तो मुझे बोला सबने कि पूछने के लिए, तो मैं ही, मैंने कहा मैं सुन लूँगा अगर कुछ होगा तो।
अच्छा, पूछिए ना क्या है। <laughs>
क्या वो डरते हैं क्या? आग थोड़ी लगाएँगे वो।
<laughs> आपका उसका लव स्टोरी के बारे में पूछ रहे हैं।
अच्छा, कौन है वो?
अभी हाँ,
<laughs>
आज एक्चुअली वो देखी डॉक्यूमेंट्री तो पता चला ये सीन है।
अच्छा, बचपन में शादी हो गया। <laughs> एक्चुअली हाँ, मैं मैं बहुत कम एज में शादी किया, शायद यहाँ पे बंगाल से भी नहीं करते शायद इतना। और ठीक है, मेरा छोटा फैमिली था, एक अ, मेरा सिस्टर, मैं एक अ, बस। और मेरे इक्कीस बाईस साल में ही मेरा शादी हो गया, तो लव मैरिज हुआ था। तो ज़्यादा डिटेल में अ, क्या है ना कि <laughs> फौजी फौजी को क्या एक चैलेंज रहता है, मतलब हर चीज़ को हासिल करने का है ना। तो वो चीज़ अ, मतलब चाहे हम यूनिट लेवल पे रहते, ट्रेनिंग लेवल पे रहते, हर चीज़ को यही सिखाया जाता है कि उसको किसी भी हालत में पाना है, लास्ट दम तक पाना है। तो ऐसे ही था जो मेरा लाइफ पार्टनर है, तो मुझे पसंद आया था। थोड़ा सा था कि उनके घर से कि फौजी को नहीं देंगे, अ, चाहे किसी को भी दे सकते हैं बट फौजी को नहीं देंगे। तो है, मतलब ये होता ही है। तो अ, आज भी डेट में भी हो सकता है ऐसा, अ, किसी किसी घर में हो सकता है ऐसे थिंकिंग। तो उसके बाद
फौजी आर्टिस्ट को नहीं देंगे, हर किसी में घर में होता है।
<laughs> तो तो ऐसा ही था कुछ सिचुएशन, कोई अपने पेरेंट्स चाहते ही कि फौजी को क्यों दे, कोई अच्छा ये दे, बट हम तो लव किया था, प्यार किया था, प्यार किया तो अभी डरना क्या। तो ऐसे भगा के शादी किया, ये बिल्कुल सच है। तो वो भी थोड़ा सा ये होना चाहिए, आपको हिम्मत होना चाहिए थोड़ा <laughs> भगा के शादी करने का। तो भगा के शादी किया और फिर अपना कूल हो।
तो मैम बंगाली नहीं है, कहाँ की हैं?
हाँ, यस, यस, बंगाल से ही है, मेरे घर से ज़्यादा तो नहीं, तीन किलोमीटर हार्डली मेरे घर से, इतना दूर है,
From Calcutta only?
ज्यादा भागना नहीं पड़ा।
ज्यादा भागना नहीं। तो तब से एक्चुअली थे तो बहुत, मतलब उन्नीस साल सर्विस किया, जिसके अंदर हार्डली मैंने डेढ़ या पौने दो साल में अपने फैमिली रख पाए। तो उनके बीच में कुछ समय सिमरन भी थी, एक दो महीना सिंधुजा भी थी, मतलब दोनों बेटी भी थी। तो उन्नीस साल में मान लो कि दो साल या डेढ़ साल मान लो कि साथ में रहा। बाकी मतलब आप जितना छुट्टियाँ मिलता है आपको मालूम है किस हालत में मिलता है। बट ऐसा नहीं लगा कभी हम दूर रहे। आ, अभी भी नहीं लगा, तभी नहीं लगा था कि दूर रहते हुए भी नहीं लगा था कि हम दूर है। इतना इतना प्यार है हमें, और अब अब सबको कह रहा हूँ कि सच में इतना प्यार है। और आज भी है, आज भी तो वो सिकंदर सर भी कभी कभी फोन लेके आशीन को दिखाऊं आप किससे बात कर रहे हो, इतना बात। अच्छा मनी <laughs> मैं मनी बल के बुलाता हूँ बुलाता हूँ तो इंटरेस्टिंग होता है।
ओके।
कई बार अब मेरे यूनिट में भी ना अफसर लोग क्या होता है, ऐसे मजाक मजाक में कुछ अफसर भी हजरा किससे इतना बात करता है, इधर ला, तो कई बार वो भी करता था, तो वो भी देखता था यार ये तो वाइफ से ही बात करता है, मतलब है, मतलब उधर तो फोन ही था एक, हाँ वो भी शुरू से नहीं था, कुछ साल बाद में ठीक ठाक। फिर जैसे कारगिल जैसे जगह में तो आप समझ सकते हैं कि नेटवर्क का, फोन का बहुत सारे प्रॉब्लम था। तो ऐसे लाइफ में कठिनाई बहुत आया। ये painting मेरे लिए कुछ भी नहीं है। लाइफ की शुरुआत था मेरा आर्ट से ही था शुरुआत, क्योंकि पढ़ाई में बिल्कुल मैं एकदम नॉर्मल है, कैसे ना कैसे पास कर लेता था। और शुरू में ड्राइंग बचपन में ही मेरे को क्लास थ्री में जब था मैं, तब से मुझे डाला डाला था मेरे पेरेंट्स ने। यहाँ पे कॉमन होता है कि ड्राइंग करना, सिंगिंग करना, ये सब कॉमन होता है। तो उसके बाद क्या हुआ कि ऐसे यहाँ पे हमारे जो डिस्ट्रिक्ट में इधर उधर painting करते करते काफ़ी सारे कंपटीशन में जाने लगता था। बहुत अच्छा हर जगह प्राइज मुझे मिलता था। इतना है नेचुरली शायद गॉड गिफ्ट है थोड़ा सा, और कुछ है जो कि कनेक्ट हो या मैं उस चीज़ को ऑब्जर्व कर सकता हूँ, या कैचिंग पावर बोलते हैं जिसका हम।
तो मैं <clears throat> इस तरह से शुरू हुआ तो बहुत सारे मुझे यहीं पे बहुत सारे मतलब मुझे प्राइज मिला, सर्टिफिकेट बहुत सारे ऐसे इकट्ठा हुआ। फिर ग्यारह बारह साल में मैं, ग्यारह बारह क्लास में जब मैं था तो मैं कुछ मेरे स्टूडेंट्स भी था यहाँ पे, तो उनको सीखा कि अपना, मैं बहुत ऐसे कंडीशन से हूँ कि मेरे पापा उस समय की मतलब चार हज़ार पाँच हज़ार रुपया कमाते थे बड़ी मुश्किल से, तो उसमें से बहुत कुछ कटिंग हो जाता था, ये वो बहुत मुश्किल से मतलब था, मतलब मेरे पढ़ाई का जो भी था तो टेंथ इलेवन ट्वेल्थ तो मैं अपने painting से ही अरेंज ये कर लिया था कि मैं स्टूडेंट्स को सिखा के, चाहे दो मिले चाहे चार मिले, मैं बहुत दूर दूर तक जाके वहाँ को सिखा के अपना खर्चा मैनेज करता था। तो ऐसे सिचुएशन में मैं देखता था कि इस आर्ट में ना कुछ नहीं होने वाला। एक माइंड में था क्योंकि मेरे सर जो है वो सौरभ सर, सौरभ साहू शायद देख रहे देख रहे होंगे <laughs> तो मेरे से यहाँ पे एक डेढ़ किलोमीटर में होंगे। तो मैं सर को देखता था, वो शादी के लिए जब ढूंढ रहे थे उनके लिए तो भी मुश्किल हो रहा था यार, कोई नहीं दे रहा। तो मेरे माइंड में कुछ ना कुछ था यार, ये आर्ट के फील्ड में कुछ नहीं होने वाला। और तभी 2001 में जो कारगिल दो हज़ार नाइनटीन नाइनटी नाइन से जब कारगिल का ये छेड़खानी हुआ और एक बड़ा वैकेंसी भी था, ये हमको नहीं मालूम था कि अच्छा ये चल रहा है और एक बड़े तादाद में फौज चाहिए। मैं 2001 में जाके शुरू मैं देखा मैं करूँगा करके ना ट्राई किया तो मुझे पहला चांस में ही एक के बाद एक पास होता गया। तो अच्छा था, हाइट वाइट उसी के लिए, शरीर बनाया था उसी के लिए, मन बनाया था आर्ट के लिए। इच्छा तो था कि आर्ट कॉलेज वगैरह जाने का, बट ऐसा था कि घर से कुछ ऐसा थी कि कोई जॉब मिल जाए तो अच्छा सेट हो जाएगा फैमिली, तो फैमिली में जो छोटे मोटे प्रॉब्लम्स हो वो ठीक हो जाएगा। तो जॉब इसके लिए ठीक था और जॉब मुझे करना ही था क्योंकि फैमिली ठीक करना था, तो जॉब ज्वाइन कर लिया। फिर सब जब स्टूडेंट्स को छोड़ के या काफ़ी ऐसा लगा कि इनको ये हमारे ऊपर डिपेंड था ना कि वो सिखाएगा क्या। यहाँ पे क्या होता है बचपन में शुरू होता है, फिर धीरे धीरे वो बड़े होते हैं, वो सिखाते हैं उसको, तो वो एक टूट गया उनके चेन। वो भी उनके पेरेंट्स भी काफ़ी दुख जताया, सर आप ऐसे जा रहे हो, बट मुझे तो जाना पड़ेगा भी क्योंकि आ, मेरे फैमिलीज का सवाल है और ये नौकरी तो मिलता नहीं है इस तरह से, बड़ी मुश्किल से ही होता है। तो अच्छा लगा और बिल्कुल बड़े जोश के साथ, क्योंकि मैं बहुत पुअर बैकग्राउंड से था तो मेरे को कभी तकलीफ महसूस नहीं हुआ कि किसी चाहे ट्रेनिंग के दौरान हो चाहे किसी में, हर किसी में मैं कोशिश किया आगे रहने की, चाहे अपने ट्रेनिंग में हो और किसी भी फील्ड में, मतलब मैं जो जो भी करना चाहा उसको ये कोशिश किया कि हंड्रेड परसेंट करने की। तो उससे यहाँ से शुरू हो गया। फिर मैं फौज ज्वाइन कर लिया। फौज में गया तो गया तो वो डिप्लॉयमेंट में चला गया मैं, मतलब जब गया तो कारगिल का लड़ाई के बाद मतलब वो जो चल रहा है खत्म नहीं हुआ था, ऐसे ऐसे डिप्लॉयमेंट हुआ, पड़ोसी देश में हम घुस गए, पंद्रह पंद्रह किलोमीटर साठ साठ किलोमीटर अंदर घूम रहे ऐसे ऐसे सिचुएशन भी था।
तो तो 2001 में जाने के बाद ज़्यादा दिन ट्रेनिंग नहीं हुआ क्योंकि सिचुएशन बहुत ये था, रात दिन ट्रेनिंग हो रहा था उस समय। मतलब जो ट्रेनिंग छः आठ महीने में होने वाला वो तीन चार महीने के अंदर ट्रेनिंग दिला रहा है। अभी हालत क्या हो रहा है आप समझ रहे हो। तो उस समय ट्रेनिंग फटाफट देने के बाद हमको यूनिट में भेजा गया। यूनिट में जाके देखा उधर और बुरा हाल है। यहाँ तो पहले वो सेट किया जा रहा था अपने आप को, और उधर और बुरा हाल है, और डिप्लॉयमेंट ये वो बहुत सारे काम है, और जो जूनियर होते ना उनको और ज्यादा काम होता है। इस तरह से चला लाइफ, बहुत मतलब बहुत ही तकलीफ से गुजरा, मतलब बहुत ही मतलब वो मतलब याद मैं करता नहीं उसको, अभी आ रहा है याद थोड़ा, आप लोगों को भी थोड़ा शेयर कर रहा हूँ।
हम्म।
तो लाइफ में बहुत तकलीफ था उस समय, पर ठीक है, उस समय उस समय पता नहीं था ना कि तकलीफ क्या होता है, क्या क्या नहीं, बस करना है उसको, वही था, वही जॉब है, वही करना है, सीखना है।
हम्म।
तो जो भी कुछ किया मैंने सीखा अच्छी तरह, गन फायर सीखा अच्छा। तो पहले क्या होता था उस समय कि चार पाँच साल लगता था किसी को गन फायर करने के लिए, उनको देता नहीं था किसी को। बट मैं पहला मतलब पहला ऐसा व्यक्ति था कि वहां पे गया, एक साल के अंदर मुझे गन मिल गया था फायर करने के लिए। तो शायद ये एक लड़ाई के सिचुएशन की वजह से भी मौका मिल गया, ये भी हो, ये भी थोड़ा सपोर्ट मिला। और थोड़ा मैं मैं बोला ना कि हर हर किसी को मैं अच्छी तरह करने की कोशिश करता हूँ, तो गन मिल गया तो थोड़ा रिस्पेक्ट बढ़ गया। तो इस तरह से और क्या है कि एक एक देखा जाता है कि वो कहते हैं ये बंगाली है, मच्छी खाने वाला बहुत तेज होता है, ये सब करेगा, तो वो मतलब निश्चिंत हो गए, सब कुछ दे देता था, मतलब जिम्मेदारी ज्यादा मिलता था। ऐसे करते करते बहुत कम सर्विस में ही बहुत सारे काम करने लगा। फिर वहां से ही आ, गया अपना उड़ी सेक्टर गया, उड़ी द्रास, ये सब, मतलब वो फिर वहाँ एक के बाद एक स्टेशन आता गया, चलता गया। इसके बीच में जैसे कुल्स ने बहुत बढ़िया वीडियो बनाया, <clears throat> फैमिली जुड़ा, फैमिली फैमिली जुड़ गया था, मतलब दो दो साल सर्विस के साथ ही जुड़ गया था। तो उन्नीस बीस इक्कीस, इक्कीस बाईस में मैं शादी किया तो जुड़ गया था फैमिली। तो बट जुड़ने से क्या, वो घर में ही थी, कुछ साल बीच में लेके जाने का मौका मिला। तो इस तरह से चल रहा था। painting का ऐसा था कि निशी जी थैंक यू, बहुत अच्छा लग रहा है।
अरे सर <laughs> आप बातें कर लीजिए।
ओके, तो आ, उस समय आ, हाँ उस समय क्या painting तो मैं भूल ही चुका, और मैं मतलब ऐसे टाइट शेड्यूल में कहाँ painting का कुछ भी, और जो भी कुछ था थोड़ा बहुत फौज के अंदर के वो कुछ राइटिंग वाइटिंग ऐसे कुछ काम आता था। कुछ एक राइटिंग कौन सा एमुनिशन बॉक्स में राइटिंग, गन पे गाड़ी पे जो भी राइटिंग मार्किंग ये सब का डेंटिंग वेंटिंग ये सब काम मिलता था वहां पे। तो ऐसे ही सही ऐसे ही करता था, उसमें भी अच्छा बोलता था यार गुड, क्योंकि फौज के अंदर कहाँ मिलता है ऐसा, और फटाफट करने वाला ठीक है, वहां पे भी निकला समय। इस तरह से दस बारह साल निकल गया। फिर किसी आ, ऐसे धीरे धीरे एक्चुअली मैं ना वहाँ पे अ, मेरे यूनिट में जजमेंट भी है, जजमेंट में भी मैं इंटरेस्ट लिया, तो उस जजमेंट में भी थोड़ा सा मैं सिंथेसाइजर प्ले कर रहा था। तो कहीं ना कहीं ये आर्ट वाला लाइन है ना, मेरे को काफ़ी मतलब अ, अ, होता ही है कि जो आर्टिस्ट होते हैं उनको देखना सिंगिंग विंगिंग, जैसे मिलिंद सर हमारे गिटार फर्स्ट क्लास बजाते हैं, है ना, वो अच्छा आर्टिस्ट भी है, और इस तरह से होता है, जुड़ा होता है उस उसी रिदम में रहते सब। तो मेरे को बहुत शौक था गाना गुना, हर किसी को रहता है आर्टिस्ट को। तो वहाँ पे बैंड था, तो मैंने जाके कीबोर्ड पे की, कीबोर्ड बजाना सीखा थोड़ा बहुत, कोई गाए तो मैं उसमें कॉर्ड गुड ऐसे मतलब दे दूंगा, कॉर्ड गुड मुझे मालूम है कितने कॉर्ड है, क्या है, कैसे पकड़ना क्या है, तो इतना थोड़ा सा काम चला वाला। तो उस तरह से कुछ ये सीखा। आ, painting थोड़ा सा आ, एक आ, मतलब जैसे मेस मूस में कई सारे painting होता है ना, खराब हो चुका है, तो ऐसे में दस बारह साल के बाद, तेरह साल के बाद ऐसे एक बार मुझे मौका मिला कि अचिंत्य ऐसे कुछ painting खराब हो गया, क्या कर सकता है? तो मैं मैं तो अंदर से मालूम तो मैं कर सकता हूँ, बट अभी तक वो आया ही नहीं नौबत कुछ ऐसा कर सकता हूँ करके। तो आया वो नौबत, तो मैंने ठीक किया, तो जैसे ठीक किया फिर मतलब फिर अभी वो चल पड़ा काम। तो उस समय ऑयल एक्रिलिक जो भी थोड़ा बहुत आ, इस तरह से नहीं, आज की जो सिचुएशन है, जो बंदा आज सीख रहा है मतलब अगला दिन मतलब बहुत ज्यादा सीखता है। उस समय ऐसा इम्प्रूवमेंट नहीं था, ऐसा कुछ फास्ट वाला ये नहीं था, पर जो भी था मेरे को जितना आता था मैं करता था, बहुत आम नॉर्मल। आप मेरे 2019 में जब मैं 19 में नहीं 18 में मैं यूट्यूब स्टार्ट किया, तब के वीडियो देख सकते हैं। एक्चुअली मैं कहना चाहूँगा कि हर कोई कर सकते हैं, थोड़ा सा अंदर आग जलाना पड़ेगा, तो वो आग जलाने से आपको हो सकता है आपको थोड़ा सा सोचना पड़ेगा। और मेरे लाइफ में भी आ, मैं ऐसा सोचता हूँ कि ये सब स्ट्रगल है ना, मजबूत करने के लिए मेरे लिए काफ़ी अच्छा रहा। और इस तरह से हर एक इंसान के लाइफ में कुछ ना कुछ स्ट्रगल चलता है। फौज में ही गया स्ट्रगल ऐसा नहीं है। मैं निशी सर का भी आ, कहानी आ, जाना, मैं विक्रम सर का भी थोड़ा बहुत जाना, ऐसे करके जिनसे भी जुड़ा थोड़ा जाना है, तो हर किसी के लाइफ में अच्छा खासा स्ट्रगल है। तो शायद वहीं से और ज़्यादा स्ट्रांग हो जाते हैं जो कि अपनी लाइफ को ठीक से निकलना। सिकंदर सर के भी लाइफ स्टाइल मतलब लाइफ जो मैं देखा, इस तरह से जिनसे भी देखा देखा है कि हर लाइफ में एक स्ट्रगल है, और मुझे लगता है स्ट्रगल होना चाहिए। तो स्ट्रगल से वो, वो और ज़्यादा मजबूत होते हैं और अच्छा काम करने के लिए। <clears throat> जिस तरह से आज की डेट में मैं पूरा दिन खड़े होकर painting कर सकता हूँ, मेरे को बैठने की जरूरत नहीं, पूरा दिन मैं कंटिन्यू खड़ा होकर सुबह से शाम तक मैं painting कर सकता हूँ। कोई आजमाना सक, चाहते तो मैं बिल्कुल कर सकता हूँ। तो इतना मैं सोचता हूँ, क्योंकि कुछ भी नहीं है painting करना, क्योंकि जो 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 काम करके आया तो ये कुछ भी नहीं है।
ज़्यादा हो रहा है क्या निशी जी?
नहीं नहीं एकदम परफेक्ट चल रहा है।
ओके। तो तब बारह तेरह चौदह ते, बारह तेरह साल के बाद थोड़ा थोड़ा ऐसे मुझे ऑयल एक्रिलिक थोड़ा थोड़ा काम किया। उसके बाद करते करते फिर ला उससे पहले उसके बाद फिर सोलह सत्रह में जब हम कारगिल में गया फिर एक प्रॉब्लम आ गया। कोई नेटवर्क नहीं कुछ नहीं वहाँ पे। ना मोबाइल अपना कुछ है कुछ नहीं चलता वहाँ पे। लैंडलाइन वो भी एस फैमिली से बात करना तो लाइन लगा लगा रहता है। दो चार दिन से बात करना बहुत मुश्किल सिचुएशन दो साल फिर वहाँ पे काटा। <clears throat> वहाँ का एक कहानी मैं बताता हूँ सबको कि वहाँ पे जब बर्फ़ के दिन था तो वहाँ पे बहुत एक्चुअली ना एक द्रास का जो एक जो सर्दी का रिकॉर्ड किया गया था मैं अगर गलत नहीं हूँ तो 1964 65 का जो द्रास में जो रिकॉर्ड किया गया था माइनस सिक्सटी माइनस सिक्सटी तक वहाँ पे द्रास में वो ठंडी का जब बर्फ़ के टाइम ठंडी जाता था। एक्चुअली जिसके वजह से ही वो वहाँ का जो बॉर्डर के सिचुएशन ऐसा था कि दोनों कंट्री का जो है पीछे हट जाता था सैनिक। अगर आपको थोड़ा बहुत याद होगा कारगिल वार और वो सब आ, जो लाइट लाइन ऑफ़ कंट्रोल वगैरह तो वहाँ पे इतना सर्दी होता है। तो खास मेरे को इतना सर्दी का वो नहीं करना पड़ा। मेरे को twenty twenty two twenty five तक माइनस इतने में मैंने रहा। तो ऐसे ही एक दिन था माइनस ट्वेंटी डिग्री था तो मन हुआ वाटर कलर करेंगे। तो ये सोलह सत्रह की बात है। तो ये ये कहाँ से आएगी वाटर कलर वगैरह? फिर से क्यों जागा? इन दौरान मिस्ट्री ऑफ़ वाटर कलर था फेसबुक के ऊपर। वहाँ पे मैं एडमिन रहा। तो एक्चुअली मैं उससे पहले थोड़ा नेटवर्क था ऐसे ऐसे मुलाकात हो जाता है थोड़ा बहुत। फिर एडमिन था फिर वहाँ पे फिर नेटवर्क के ज़रिए क्या हो रहा है सोशल मीडिया ही जो है मुझे मुझे तो पूरा जो कि जो मैं आज हूँ इस सोशल मीडिया सोशल नेटवर्क के वजह से क्योंकि आपके कमेंट्स आपके एक लाइक मुझे यहाँ तक पहुँचा दिया। कोई कहते हैं ना लाइक से मैं लाइक के वजह से नहीं डालते वो गलत बात है। लाइक कमेंट्स के वजह से ही है सब कुछ है ना? एक काम किया आपने लाइक किया जो भी किया उसके ऊपर बहुत फ़र्क पड़ता है। तो ये नहीं है कि लाइक इतना लाइक दिखाने के लिए लाइक एक आर्टिस्ट को क्या चाहिए? एक वाव चाहिए ना एक तारीफ़ चाहिए होता है तो उससे और ज़्यादा स्ट्रांग हो जाता है। तो बड़ा मज़ा आता था क्योंकि वो फौज के अंदर किसी को नहीं मिल पाते है ना? वहाँ तो बाउंड्री है अंदर ही वही फौजी घूम रहा है। और senior B H M senior J C S A officer ये वो है ना? वही सब मिलते रहते लोहा लक्कड़ गन वन वही सब। बट एक मोबाइल के ज़रिए सोशल मीडिया के ज़रिए वहाँ पे अगर मैं कुछ painting बना के डाल रहा हूँ तो अगर पचास लोग भी लाइक कर रहे हैं अरे वाह! कुछ लोग कमेंट्स कर रहे हैं अरे वाह! मज़ा आता ना थोड़ा सा इंटरेक्ट होता है तो अच्छा लगता है थोड़ा सा। तो इस तरह से काफ़ी अच्छा लगने लगा और एक के बाद मैं painting करने लगा उस समय। तो माइनस ट्वेंटी डिग्री पे भी एक दिन मन हुआ कि चलो यार एक painting बनाते हैं।
तो बाहर थोड़ा धूप है, बर्फ़ इतना मोटे मोटे बर्फ़ गिरा हुआ छत के ऊपर, और वो बर्फ़ गिर के जो तलवार भी बन चुका है, मतलब माइनस ट्वेंटी डिग्री आप समझ रहे हो, वो तलवार भी बन चुका है, बहुत बड़े बड़े। <clears throat> मैंने फुल पानी गर्म किया, वाटर कलर painting करना, चलो ऑयल कर लेते तो भी ठीक था, वाटर कलर तो मैंने गर्म करके ले गया। उससे पहले मैं रेडी रूडी करके और दस्ताना भी पहने, सब कुछ एकदम प्रोटेक्ट के साथ। तो मैंने पैलेट में भी घोला ऐसे, और वो वाटर को लेकर के घोला और उस पर आसमान में लगाया। ड्राइंग तो कर लिया पहले जो भी करना था, बर्फ ही बर्फ है और कुछ नहीं, तो ब्लू कलर का ही काम था। तो मैंने आसमान में कलर लगाया। थोड़ी देर जब देखा फिर वो ऐसे थोड़ा हार्ड हो गया, मैं ऐसे जैसे उसमें पेपर में ऐसे मारा वो गिर गया नीचे। <laughs> मतलब उसी साथ साथ आप सोचो कि साथ साथ तो बर्फ जम रहा है, ये आप समझ रहे हो बात। तो एक सिचुए ये था, मैंने देखा कि क्या इंटरेस्टिंग था वो। वहाँ पे पीने के लिए मतलब आपको पानी उबलना पड़ता है, बाकी सोचो कि क्या क्या करेंगे, धोएँगे क्या और खाएँगे क्या, ये कहानी है। तो अब पीना है ना, तो इतना पानी पिघलाओगे तो इतना होता है पीने के लिए बर्फ का। तो क्योंकि गाड़ी गुड़ी आने का कोई चांस नहीं, अगर पाइप के जरिए पानी आएगा तो पाइप को तो है ही नहीं वैसे तो, वो सब बर्फ हो जाता है ना उस समय, तो पिघल के ही आपको पीना है। तो वो एक लाइफ था। और भी राजस्थान के गर्मी वाला भी एक लाइफ था, सर्दी लाइफ, ये सब मिला के इस तरह से चलता रहा। देहरादून में आया, देहरादून में आने के बाद थोड़ा सा एकदम ऐसे लगा कि यार वाह क्या बात है, क्योंकि नेटवर्क मिल रहा है, अच्छा Android phone, network first class मिल रहा है। और उस समय क्या हुआ, थोड़ा थोड़ा जैसे फौज में सीनियर होता है ना, थोड़ा सा ये मिलता भी है थोड़ा सा, हाँ ठीक है, थोड़ा सा टाइम मिलता है, थोड़ा सा ड्यूटी व्यूटी के बाद भी, भी थोड़ा सा एडजस्ट कर सकते हैं सीनियर होने के नाते। तो painting का भी थोड़ा मैंने अपना स्टोर रूम एक सेट कर लिया, अपने सीनियर होने के नाते एक सेट कर लिया था। तो वहाँ पे मेरा डैम्प रहता था, सब कुछ रहता था, तो वहीं पे मैं painting सेटअप करके रखता था। जब भी टाइम मिला वहाँ पे शटर डाउन करके painting शुरू। तो वो ड्यूटी के बाद भी करता था। तो ड्यूटी ड्यूटी के बाद कर करके मतलब मैं बहुत सारे रातें जगा ऐसे, और मैं आपको बड़ा चढ़ा के नहीं बोल रहा हूँ, जब अंदर आग जलता है ना तो फिर आपको नींद नहीं आता। फैमिली इसका कॉल आता है, फैमिली को मालूम चल जाता है कि जगह है, पक्का जगह है, सोए नहीं तो इनको झूठ बोलना पड़ता है सोए, बट वाकई सोए नहीं। अगले दिन फिर पोस्ट होता है painting, तो फिर पता चल ही जाता है। आप मानेंगे नहीं, उस समय टोटली हार्डली दो घंटा डेढ़ घंटा नहीं भी सोया, ऐसा भी सिचुएशन था। मजा आता है क्योंकि वो मैं painting कर रहा हूँ, एक के बाद एक painting कर रहा हूँ, painting में मुझे अच्छा लग रहा है, सब देख रहा है, तारीफ कर रहा है, और ज्यादा अच्छा हो रहा है ना धीरे धीरे, तो उसमें बड़ा मजा आ रहा है और काम काम करते आ रहा हूँ। तो ये देहरादून में आने के बाद क्या किया, मैं संडे को थोड़ा सा आउट, मतलब आउट पास वहाँ पे मिलता था जाने के लिए। तो मेरा आउट पास क्या था, painting का सामान उठाना, किसी स्पॉट में चले जाना। वहाँ पे थोड़ा सा नेटवर्क बन गया कि कुछ आर्टिस्ट मिलने लगा मुझे।
एक ग्रुप बना, आठ दस पंद्रह के ग्रुप बना, वहाँ पे जाके painting करने के लिए हर संडे को जाता था। इसी के चलते थोड़ा सा I W से भी थोड़ा सा कांटेक्ट हुआ, बहुत सारे आ, आ, अमित कपूर सर से कांटेक्ट हुआ। तो वहाँ पे मैंने आ, जो उत्तराखंड का स्टेट हेड रहा फिर उस समय का, सर से बात हुआ, सर सर से बात हुआ, यही हुआ कि आ, सर मैं कोशिश तो यहाँ पे कर रहा हूँ बट यहाँ पे बहुत आर्टिस्ट बहुत कम है, मतलब वाटर कलर आर्टिस्ट खास करके बहुत कम है। फिर भी मैंने पूरा, मैं बोला ना जो भी मैं काम करता हूँ उसमें पूरा हंड्रेड परसेंट करता हूँ। पूरा मैप निकाला उत्तराखंड के, कौन सा डिस्ट्रिक्ट कहाँ पे क्या है, एकदम फौजी स्टाइल में मैप में पूरा ये दिया, देखा और देखा हर एक जगह का मुझे मतलब एक डिस्ट्रिक्ट में मुझे एक बंदा चाहिए ताकि उससे मैं कांटेक्ट कर पाऊँ। फेसबुक के जरिए, फोन के जरिए मैं लगा रहा, ऐसे कर कर करके मतलब हर डिस्ट्रिक्ट से कोई ना कोई मुझे मिल जाए ताकि उस डिस्ट्रिक्ट में जो जो है उनसे जुड़े। ठीक है, तो ये Kalaarambh आज जो बना है इसके पीछे भी काम वो चल ही रहा है सब, ये Kalaarambh का ही पार्ट है। ठीक है, तो जब I W S में था उत्तराखंड के स्टेट में, मैं कोशिश किया जितना भी हो सके जो भी इवेंट होता था उसमें भी पार्टिसिपेट करने के लिए मैं उनसे बात करता था और सपोर्ट करता था, आता भी था। उन दौरान शिलोंग में एक इवेंट हुआ था और 2018 में, राइट निशी सर?
हाँ।
सत्रह, अठारह में, अठारह में है
निशी सर?
यस सर।
आप अपना स्क्रीन और अचिंत्य सर दोनों का स्क्रीन बराबर में स्पॉटलाइट रख सकते हैं ना?
दोनों का स्पॉटलाइट है,
दोनों है ना?
ठीक है।
नहीं दिख रहा है क्या?
हाँ हाँ दोनों है,
नहीं, मैं फोन पे हूँ तो मुझे लगा
काम बहुत अच्छा, काम बहुत अच्छा काम हो रहा है सर, कंटिन्यू करो।
दिख रहा है सब।
मजा आ रहा है।
हाँ।
ओके, तो हाँ, तो वहाँ पे अभी देखो मेरे लाइफ का जो यू टर्न यहाँ पे हो जाता है बीच में ना, मैं आगे पीछे करके बहुत बोला है, मतलब एक तो सजा के नहीं हो पाता, कुछ कुछ याद आते जा रहा है अचानक, तो मैं आगे बढ़ रहा हूँ।
कंटिन्यू
ये क्या न्यूज था?
<laughs>
<laughs>
सर आने दो, आने दो।
हाँ, तो अभी एक्चुअली देखा जाए जो शिलोंग का जो अ, वो इवेंट मेरे लाइफ का यू टर्न था। शिलोंग में मैं गया, हाँ, शिलोंग में इसलिए गया था क्योंकि मैं उत्तराखंड का स्टेट हेड हूँ। और वो जाने का भी देखो कैसा है कि मैं फौज में था तो मुझे मालूम है कि छुट्टी नहीं मिलेगा। मेरे वाइफ को एक दिन ऐसे ही बोला कि यार देखो इतना अच्छा इवेंट हो रहा है वहाँ पे शिलोंग में, अगर मैं जाता ना बहुत अच्छा, मुझे मुझे बहुत कुछ सीखने को मिलता।
तो वाइफ ने बोला फिर जाओ। मैंने जाओ बोलने से कौन सा मिलता है? तो वाइफ ने बोला अप्लाई करो, हो गया तो ठीक है, नहीं तो पता नहीं ये होना था। तो मैंने ऐसे ट्राई किया, ऐसे जाके पंद्रह दिन का, दस बारह दिन का, कितना दिन किया था, बारह, दस दिन, दस दिन का छुट्टी अप्लाई कर दिया, अप्रूव हो गया।
हम्म, दस दिन का।
अप्रूव तो हुआ, उस दस दिन में क्या हुआ पता?
हम्म।
राज, अ, देहरादून में था, अ, राजस्थान गया कैंप में, पहले कैंप पे जाना है, कैंप से फिर वो वहाँ पे जाना है, समझ लो बात, मतलब, अ, देहरादून से पहले कैंप जाना है, कैंप से फिर कैंप राजस्थान में हो रहा है। अच्छा ठीक है, चलो जैसे भी है जाना तो है ही है। और कैंप में जाने से क्या दिक्कत है, कैंप तो ऐसे नहीं कि रोड के किनारे हो रहा है, वो कहीं कई सौ किलोमीटर वो अंदर जाके वो, अ, बंजर जमीन पे जाके वहाँ पे कैंप होता है, वहाँ पे आने जाने का भी नहीं है। चलो वो भी एडजस्ट किया, वहाँ से दिल्ली आया। देखो मेरे अंदर कितना, आ, वो है, क्या बोलूँ, आग बोलूँ।
हम्म।
मैं उस दिन मैं देख लिया कि, आ, मेरे को दिल्ली में मैं सुबह पहुँच रहा हूँ, मेरे शाम को फ्लाइट है। कहाँ पे, कहाँ के लिए, गुवाहाटी के लिए। राजस्थान से मैं सुबह पहुँच गया बाई ट्रेन, रात को पकड़ के। उस दिन मैं लोधी गार्डन में प्लेन रख दिया, और ये दो हज़ार अठारह की बात है, मैंने प्लेन रख दिया। ट्वेंटी एट आर्टिस्ट आया था। तो इस एक, अ, फेसबुक के जरिए मैंने वो शेयर किया था कि यहाँ पे आ रहा हूँ, एक प्लेन ऐसे में डाल दिया। ट्वेंटी एट आर्टिस्ट आया वहाँ पे। अभी भी वो लोग मतलब इतना पहचान उस दिन का बना, आज भी बात होता है उनसे और फोन भी होता है, क्योंकि एक बार जब सामने से कोई मिलता है ना तो काफी अच्छा हो जाता है, अच्छा लगता है। और इस तरह से फिर वो देखते हैं कि काम अचिन तो वो था और ये कर रहा है। तो देखो एक दिन का वो प्लेनियर डाला, करने के बाद गुवाहाटी गया, गुवाहाटी इवेंट अटेंड किया। इवेंट में क्या था, देश और विदेश का बड़े-बड़े आर्टिस्ट था, मैं जानता भी नहीं कितने बड़े हैं। बाद में पता चला सब स्टार आर्टिस्ट है। मैं तो सिकंदर सर को भी नहीं जानता था वहां पे कि सिकंदर सर भी बाद में बहुत ताना मारा मेरे को, हाँ तो, तो जानता ही नहीं था मुझे, ये है वो है। अब वाकई मैं किसी को नहीं जानता था। निशी सर भी थे, उनको भी नहीं बात हुआ, बहुत सारे लोगों को बात नहीं हुआ। और इनको क्या लगा कि ये आइडल उसके अंदर है, इनको तो प-, पर क्या पंख बोलते, क्या बोलते, पर लगा है <laughs> जो भी है।
इत्तू इत्तू से।
हाँ। <laughs> तो मुझे कुछ नहीं पता, मैं तो एकदम, अ, गया बिंदास वहां।
कनिष्ठा?
हाँ जी सर।
अच्छा कनिष्ठा से, हाँ कनिष्ठा ठीक ठाक है ना अभी?
हाँ जी, हाँ जी सर।
ओके, अभी ठीक हो गया, ठीक है। तो शिलोंग में गया तो देखा प्रफुल्ल सर का डेमो, मैं बिल्कुल खड़े होकर देखा एकदम पूरा, दो तीन दो दिन डेमो देखा मैं। अमित सर का देखा, अमित सर का तो बाहर कहाँ कहीं इवेंट में होता ही तो मिलते थे, तो वहाँ पे मिला। तो ऐसे करके राजेश सर का देखा, एक दो आर्टिस्ट लाफे सर आए थे बाहर से, और कौन कौन आया था वहाँ पे, आ, आए थे इंटरनेशनल आर्टिस्ट मैडम लोग भी आए थे, काफ़ी अच्छा था। और इंडिया से मिलिंद सर थे, विजय विश्वास सर थे। मेरे को मतलब एकदम सब सामने मिल रहा है, जो मतलब सोशल नेटवर्क के जरिए जिनको नाम मतलब आता था वो सामने मिल रहा है मेरे को देख। और ये चीज था कि जे जो भी मैं काम देख रहा था वो मैं अंडरस्टैंडिंग कर पा रहा था कि वो सर क्यों कर रहा है, आप समझ रहे हो, वो क्यों कर रहा है उसको मैं, और कैसे कर रहा है, ये दोनों चीज मैं अंडरस्टैंडिंग कर पा रहा था। ये सबसे बड़ी अच्छी बात है कि जब भी कोई काम करता है, अगर मैं देखता हूँ मेरे अंदर वो कैचिंग पावर है कि मैं उसको अंडरस्टैंडिंग कर लेता हूँ कि ये कर रहा है तो कैसे कर रहा है, क्यों कर रहा है, ये सब आ जाता है। तो वहाँ से बहुत कुछ मैं सीख गया। सीखने के बाद फिर वहाँ से वही मैं मतलब वहाँ से बहुत कुछ सीखने को मिला। पेशेंस क्या होता है, है ना, वो प्रफुल्ल सर को देखोगे तो फिर समझ में आएगा कि पेशेंस क्या होता है, है ना। ड्राइंग विश्वाल सर को देखोगे तो समझ में आएगा कि ड्राइंग क्या होता है, कैसे ड्राइंग किया जाता है, स्केल जैसा लाइन कैसे लगाया जाता है। तो ऐसे बहुत सारे बोल्ड स्ट्रोक्स देखो तो कि अमित सर को देखो, अमित कपूर सर को बोल्ड स्ट्रोक किसे कहते हैं, इतना सा मोटा ब्रश लेकर के ऐसे ऐसे करके क्या मजा है। तो वो शिलोंग में जो मजा था और बहुत कुछ सीखने को मिला, बहुत क्लोज रहा, बहुत कुछ हैबिट भी मेरा बदल गया उससे, क्योंकि वो जब सामने बड़े बड़े आर्टिस्ट को देखा, उनके नेचर को देखा, उनके हैबिट्स को देखा, सब कुछ चेंज हो गया। एकदम से नहीं हुआ, धीरे धीरे बाद में हुआ, पर शुरुआत वहां से हो गया था। शिलोंग के बाद, आ, शिलोंग के बाद अभी क्या हुआ कि आ, हाँ, देहरादून के बाद मैं रिटायर हो गया, रिटायरमेंट में। और रिटायरमेंट के बाद मैंने थोड़ा painting में और ज़्यादा फोकस हो गया। रिटायरमेंट के बाद घर में आया तो स्टूडियो वीडियो डाल दिया। एक्चुअली लास्ट टाइम मैंने देहरादून से ही थोड़ा मैं ऑनलाइन क्लासेस डाल दिया था, मतलब लॉकडाउन से पहले फौज में ही मैंने संडे संडे रात को शटर डाउन करके मैं ऑनलाइन क्लास रखा था कुछ समय लास्ट लास्ट में। तो वहाँ से मेरा ऑनलाइन क्लास स्टार्ट था और ऑफलाइन में तो इमीडिएटली कुछ भी नहीं हो सकता। और रिटायर होके आया तो ऐसा था कि कुछ जॉब वगैरह ही होता है कि हमारे लाइफ में कुछ सिक्योरिटी वगैरह जॉब कर लिया ये वो, या कुछ बिजनेस डाला, जो भी कुछ ऐसा कुछ कर सकते। बट मुझे तो ये इसका मजा आने लगा ना painting का।
और painting का मज़ा आने लगा तो painting करना था। तो मैंने प्लान किया, मैंने जब होता है सब अच्छे के लिए होता है तो फिर उसी समय का स्टूडियो का भी प्लान हो चुका था जब कारगिल में था। आ, उस समय से थोड़ा स्टूडियो प्लान था और स्टूडियो भी थोड़ा बना। एकदम से सब कुछ नहीं हुआ धीरे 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 हुआ फिर मैंने और देखा फिर लॉकडाउन आया। तो इससे पहले जब रिटायर हुआ था तो रिटायर के टाइम क्या होता कि नासिक जाते हम हमारा डॉक्यूमेंट के लिए। तो वहाँ पे फिर पप्पू सर के घर गया दो बार। तो बहुत अच्छा लगा सर से मिला काफ़ी हम्बल है काफ़ी कुछ बातचीत किया वहाँ से भी काफ़ी इंस्पिरेशन मिला कि करना है कुछ है ना। सर ने भी काम देगा थोड़ा सर ने भी गाइड किया थोड़ा ऐसे ऐसे इनमें फोकस करो ज़्यादा है ना। ये नहीं है कि ऐसे कुछ हो जाना है ये है कि कुछ अच्छा कोशिश करेंगे अच्छा कुछ कोशिश करेंगे डेफिनेटली कुछ अच्छा हो जाएगा है ना। तो जो भी है आप अपने फ़ील्ड में जहाँ पर भी है बस आप बस ये थोड़ा दिल पे हाथ पे रख के देखो कि आपने क्या किया। आज का दिन निकल गया आपने क्या किया कल का दिन निकल गया क्या किया। तो ये अगर हम कैलकुलेट करते हैं तो शायद थोड़ा सा ठीक होगा कि सच में कि टाइम वेस्ट हो रहा है। अगर हम आर्टिस्ट हैं हमारे लिए समय बहुत कम है। और चला इसके बाद क्या हुआ कि अच्छा इसके बीच में कोई बात करना चाहेगा तो ज़रूर बात करे।
नहीं सर आप कंटिन्यू बहुत अच्छा लग रहा है स्टोरी आप
अच्छा मैं ए, एक सेकंड एक सेकंड आता हूँ हाँ।
मैं बता दूँ कि हमारे सभी मास्टर का स्ट्रगल भी बहुत तगड़ा है और सभी की लव मैरिज है। <laughs> Nishikant सर की, अचिंत्य सर की, सिकंदर सर की, विक्रांत सर की, तो स्ट्रगल हर जगह ही किया है हमारे मास्टर्स ने।
क्या बात है। बीच में मसाला दे दिया मैंने सीरियस करके रखा था। ओके अभी आते हैं हम धीरे धीरे Kalaarambh की ओर है ना?
Sir happy birthday.
Oh thank you thank you so much.
और सर आपका जो भी बात हो रहा है बहुत मतलब बहुत ही यूजफुल है और बहुत मोटिवेशन भी है। आपको देख के बहुत एनर्जी मिलता है, जो डाउन हो जाता है तो आपकी बात सुन के थोड़ा सा वो फिर से आ जाता है। तो बहुत जरूरी है ये सब बातें जानना हम लोगों के लिए भी।
Thank you so much. वैसे तो मेरे लाइफ में बहुत सारी घटनाएँ हैं बहुत सारे कहानी है और शायद मैं और अच्छी तरह बता पाता कितना बता पा रहा हूँ मेरे मुझे नहीं मालूम मेरे जो बंगाली और हिंदी मिक्स में बीच के बीच में क्या निकल रहा है मुझे नहीं मालूम <laughs> जो भी है आप समझ रहे हो तो ये मेरे लिए बहुत अच्छी बात है।
तो बड़ा प्यारा कॉम्बिनेशन है सर, बहुत मजा आता है।
अच्छा ये ये भी था कि जब मैं painting करते हुए आर्मी में गया तब मेरे गुरुजी ने बोला यार तो painting और ये आर्मी ये कैसे पॉसिबल है, ये कैसे तुमने डिसाइड किया और कैसे जा रहा है? अब जब आर्मी छोड़ के फिर painting, यार कहाँ वो हाथ है और ये कहाँ हाथ है, मतलब दोनों चीज डिफरेंट, एक्चुअली डिफरेंट लगता है बट ऐसा कुछ नहीं है, हो सकता है। अभी आते हैं हम Kalaarambh की ओर। ओके, तो इन दिनों में आना जाना लगा रहा, इधर उधर जो भी इवेंट उवेंट छोटे मोटे होता रहा, I W S भी होता रहा, फरवरी में भी होता रहा। तो कुछ समय बाद मैं रिजाइन किया I W S से और सब कुछ मतलब एकदम लॉकडाउन के वजह से भी थोड़ा सा एकदम खुद के ही हो गया सब कुछ, ऐसे ही ऑनलाइन क्लासेस वगैरह कुछ चलने लगा, ताकि अपना कुछ ना कुछ अर्न करना पड़ेगा। ऐसे इमीडिएटली तो कमीशन वर्क वगैरह ऐसे कुछ तो नहीं आने वाला, तो एक ही रास्ता है कि कुछ, क्योंकि मैं बचपन में सिखाने लगा था, है ना, तो आज क्यों नहीं। तो ठीक है, थोड़ा ऑनलाइन क्लासेस के बगैर स्टार्ट हुआ, तो ऑनलाइन से क्या हो गया, सोशल मीडिया से ही, सोशल नेटवर्क से ही क्या होगा, फिर, फिर शायद फिर कांटेक्ट बढ़, बढ़ गया और इस, इस तरह से सभी से जुड़ पा रहा हूँ। तो ओलंपियाड गया, तो ओलंपियाड से निशी, निशी मिला था, उधर एक कोने में काम कर रहा है एकदम, हाँ तंदुरुस्त जवान, एकदम काम करा, वो ऐसे देखता है ऐसे काम करता है, मतलब उसको देख के ऐसे ही आप डर जाओगे, ठीक है, ऐसे देखता है ऐसे काम करता है, ठीक है। तो मैं गया, मैं ऐसे पूछा कौन सा पेपर है, तो देखा निशी सर ठीक है एकदम, जो है जैसे दिखता वैसा नहीं है, बात कर रहा है एकदम नॉर्मल है, ठीक ठाक है। तो वहाँ पे थोड़ा सा उतना ही बात हुआ था, बट इतना है कि बहुत अच्छा काम करता है। और I W S event में भी फिर से मुलाकात हुआ बहुत सारे आर्टिस्ट के साथ, वहाँ पर भी अच्छा लगा। दो चार ने ऑटोग्राफ मांगा तो वो एकदम और ज़्यादा खुश हो गया कि यार ऑटोग्राफ अचिंत्य का, तो इस तरह से फिर और ज़्यादा इंस्पिरेशन मिला। तो इनके इन इनके बीच में एक इवेंट आया कि राजस्थान में, जहाँ पे आ, उसको जोन वाइज वहाँ पे आ, होता है, गवर्नमेंट प्रोजेक्ट में ही होता है उधर। आ, कुछ नाम याद है निशी जी उसका?
Western culture zone,
western,
western culture zone.
हाँ वेस्टर्न कल्चर जोन ऐसे करके उनके इवेंट होते रहते हैं राजस्थान में। तो वहाँ पे डॉक्टर शालिनी भारती मैम ने तो प्लान किया कि कुछ आर्टिस्ट को बुला के इस तरह से जो भी वहाँ पे वहाँ पे हेरिटेज है वो वगैरह painting करके उन्हीं को देना होता है, उनके बदले में हमें थोड़ा सा टोकन अमाउंट एंड रहन सहन व्यवस्था देते। तो इन दौरान क्या हुआ, फिर निशी सर, मैं, अमित कपूर सर, प्रवीण कर्मकर सर, संजय देसाई सर, अनिर्बान था, अनिर्बान जाना, अनिर्बान जाना, राहुल नस्कर, अच्छे अच्छे कलाकार हैं, राहुल नस्कर और कोई तो था, तो हाँ?
हाँ, आपके सर, आपके सर थे।
सौरभ सर थे, यस यस मेरे सर। तो ये सब जो है वहाँ पे सब मिलित हुए, एक साथ काम करने का मजा ही कुछ अलग था।
तो यहाँ से क्या हुआ थोड़ा जब आ, हम आ, मतलब इस तरह से मान लो एज ए रेसिडेंशियल टाइप का था ना कि हमारे एक ही जगह रहना खाना और ज़्यादा मिलते हैं। तो जो रेसिडेंशियल जो बात है यहाँ से थोड़ा सा ऐसा लगा कि जब हम एक जगह रहते हैं जब डिस्कस होते हैं रात को दो दो तीन तीन चार चार बज रहे हम वही डिस्कस करे जा रहे हैं painting के ऊपर ही। ये क्या था वो क्या ये क्या वो क्या। तो बहुत बहुत अच्छा लगा इस तरह से। और फिर उन दौरान और ज़्यादा निशी सर के बारे में या हम सब के बारे में हम सब वैसे ही जान चुके थे। अभी एक दिन क्या हुआ ऑनलाइन क्लास के ज़रिए वापस आया उधर से ऑनलाइन क्लास के ज़रिए मेरे स्टूडेंट्स लोग। निशी जी टाइम है ना आपके पास?
क्या करना है?
नहीं मैं चलने दूँ ना ऐसे स्टेप ओके सभी को अच्छा लग रहा है?
अरे अरे बिंदास। सब आप, सब आपके लिए खड़ा है। 48 जैसे जुड़ा था एक भी माइनस नहीं हुआ है।
ओके थोड़ा सा मैं आ, अच्छा ठीक है। तो अभी क्या हुआ कि वहाँ से वापस आया राजस्थान से मजा आ गया। सात दिन एक एक painting देना तो हम तो तीन तीन painting देके आ गया। क्योंकि हमें तो ऐसा कोई रख के मतलब इस तरह से रिस्पेक्ट दे के और काम करना और खुशखबरी है हमारा painting गवर्नर हाउस में भी लगा हुआ। तो ये निशी सर का भी हमारे हम सबका painting एक एक उनके घर में भी लगा हुआ है गवर्नर हाउस में। तो ये बहुत अच्छी बात है। तो वापस आया। ऑनलाइन एक दिन क्या हुआ मोगी काका को जानते हैं ना कुछ लोग तो जानते हैं जो ग्रीन हाउस में गए थे वहाँ जानते हैं। तो मोगी काका मेरा सबसे सीनियर स्टूडेंट है जिनकी उम्र है सेवेंटी फाइव और जिनका कहना ये है कि अभी तो मेरा सेवेंटी सिक्स सेवेंटी फाइव है तो मैं पहले फाइव पाँच साल वाटर कलर को सीखूँगा फिर पाँच साल एक्रिलिक सीखूँगा फिर पाँच साल ऑयल सीखूँगा फिर डिसाइड करूँगा कौन सा मीडियम में काम करूँगा। तो मेरा ये स्टूडेंट है आप समझ लो मेरा स्टूडेंट का किस तरह से एम है ठीक है? तो एक दिन क्या हुआ सर एकदम मूड बना के मुझे कॉल किया। सर जी यहाँ पे और आ, सर का नाम बोलो वो जो अपना प्राइम मिनिस्टर लाइक देखने में जो सुनील देसाई है?
देशमुख सर। देशमुख सर।
देशमुख सर यस हमारा पीएम साहब। तो देशमुख साहब मिले वहाँ पे। दोनों मिलके एकदम बोला हम painting कर रहे हैं यहाँ पे वीडियो कॉल किया उन्होंने। तो मैं वीडियो कॉल में मैं देख रहा था यार इतना अच्छा गार्डन है इतना अच्छा वो उनके बांग्लो है वहाँ पे। मैं बोला सर बांग्लो में रहता कौन है? बोला कोई नहीं रहता सब तो शहर में रहता है हम आते हैं यहाँ घूमने के लिए। मैं बोला ठीक है सर क्या सर नहीं बोला आप आओ यहाँ painting करो। मैं बोला ठीक है सर एक काम करते हैं कि मैं आता हूँ और स्टूडेंट को भी बोलता हूँ। स्टूडेंट भी चाह रहा है लॉकडाउन में भी वैसे ही परेशान हो रहा है। और 2019 में रिटायर हुआ अभी 2021 की बात चल रहा है जनवरी में। तो ठीक है प्लान करते कुछ स्टूडेंट्स को लेके आते। हाँ ठीक है ना आ जाओ। मैं बोला कितना कितना स्टूडेंट्स हो सकते हैं यहाँ पे?
गोल्स क्या किया आपने?
क्या हुआ?
हेलो।
क्या हुआ सर जी?
हाँ आ गया आ गया। मुझे लगा मैं अटक गया क्या।
अच्छा।
<laughs> नहीं नहीं,
नहीं नहीं आपका तो फर्स्ट क्लास चल रहा है।
बहुत जबरदस्त हो रहा है और बहुत मजेदार।
ओके। तो अभी आ, आ, क्या हुआ कि वहाँ पे आ, सर से बात हुआ तो सर बोला आ जाओ। ठीक है आ जाएँगे। तो इन दौरान जैसे संजय देसाई सर वगैरह से हमने बात किया तो संजय सर को मैं कॉल किया, मैं बोला सर ऐसी ऐसी बात है तो मेरे कुछ स्टूडेंट्स वहाँ पे आएँगे तो आप भी अगर आपके पास समय हो तो प्लीज़ आइए, थोड़ा मार्गदर्शक दर्शक दीजिए और थोड़ा अच्छा लगेगा थोड़ा सा स्टूडेंट्स को भी। और हाँ ठीक है ना, मिलिंद को भी लेके आता हूँ। तो सर के लिए तो मिलिंद है, मैं हमारे लिए तो <laughs> फिर मिलिंद सर को मतलब मिलिंद सर आ रहे हैं तो फिर हो गया फिर काम। मेरे को अभी देखा गया नीसी सर देखा वहाँ पे, क्योंकि यहाँ पे मिला वहाँ पे नीसी सर को कॉल किया। और सर ऐसी ऐसी बात है कि ऐसे ग्रीन वॉश ग्रीन वॉश नाम नहीं आया था उस समय, ऐसे कुछ मैं स्टूडेंट लेकर वर्कशॉप ऐसे करने आ रहा हूँ तो एकदम खुद के स्टूडेंट्स है, बट आप आ जाओ, आप आ, आप आ सकते हो क्या? तो उन्होंने कभी मना नहीं किया किसी भी चीज़ में, ना राजस्थान जाने के लिए मना किया ना इधर के लिए, हाँ चलते ना। तो एक इनके अंदर ये था कि हाँ चलते। तो इन्होंने पूछा कि सर आप जो फाइव डेज का रुकने की व्यवस्था किया है और खाने की व्यवस्था किया है, कैसे किया? मैं बोला फाइव थाउजेंड। बोला सर फाइव थाउजेंड में खाना भी खिलाना रुकना भी कैसे? मैं बोला सर ऐसे मोगे काका का रहने का दे देता हो जाएगा। बोला फिर भी मुश्किल है सर, कैसे करेंगे? मैं बोला सर अभी तो कुछ नहीं हो सकता सर, इसी में करना पड़ेगा। बोला ठीक है, अगर कुछ लगेगा तो हम हैं, हम लगा भी देंगे। इस तरह से हमारी जर्नी शुरू हुआ और वहाँ पे टोटल फिफ्टी फिफ्टी लोग आए थे टोटल, राइट निशी जी?
हाँ, मैं था।
<laughs> टोटल टोटल क्या काउंट था निशी जी?
फोर्टी तक था और बाकी वहाँ के थे लोकल। मैं फिफ्टी तक था पूरा क्राउड।
टोटल हाँ टोटल फिफ्टी तक थे। तो वहाँ पे मजे की बात क्या हुआ पता है, वो मोगे काका को जब बोला हम ऐसे फिफ्टी लोग आएँगे तो क्या हो सकता है, बोला ठीक है ना, कितना बांग्लो चाहिए? मैं बांग्लो कोई ये थोड़ी है कि बिस्किट थोड़ी है, बांग्लो कितने बांग्लो चाहिए? तो मैं बोला तो मैं इतने लोग हैं, ठीक है ना, दस बारह बांग्लो का मैं चाबी रख लूंगा। मैं हैरान हो गया, मैं बोला ये कैसे हो सकता है पॉसिबल? तो निशी सर को बोला, निशी सर भी मतलब ये ताज्जुब हो रहा है यार, ऐसे कैसे पॉसिबल हो सकता है कि दस बारह बांग्लो का चाबी मतलब बांग्लो मिल जाना। और वाकई मतलब निशी सर भी वहाँ पे विजिट करके आया और देख के आया, वाकई बांग्लो तो सौ से ऊपर है बांग्लो वहाँ पे, ऐसे ही लोकेशन है वो। और दस बारह तो क्या पता नहीं, मोगे काका का ऐसे चैनल है, ऐसे दोस्त दोस्ती है कि वो कई सारे बांग्लो पूरा दे, दे सकते हैं। तो वो वो जो मतलब शुरुआती था, तो वहाँ पे फिर जैसे मिलिंद सर आ रहा है तो फिर काफ़ी अच्छा इवेंट होगा हमारा। तो मिलिंद सर थे, अनिकेत सर थे, संजय देसाई सर थे, और इस तरह से हम थे। और यहाँ पे तकरीबन केतन सर थे, भाग्यश्री मैम शुरू से थे। और कौन कौन है जरा बताइए अभी ग्रीन हाउस में? दिव्या मैम थे, विद्या विद्या मैम बोलो। हम्म, ओके, और कोई है?
रीता रीता पुरोहित मैडम थी।
रीता मैम थे। तो ऐसे ऐसे करके बहुत सारे वहाँ से शुरू हुआ। एक्चुअली ना हमारे Kalaarambh का ऐसे नाम पहले नहीं आया। आ, अगर कोई ऐसा सोच रहे कि नाम Kalaarambh करके आया, ऐसा नहीं है। काम के बाद ऐसा लगा कि इसका कुछ नाम होना चाहिए। उसके बाद आ, ये इवेंट इतना अच्छा रहा, जाते समय सबको रोना आ गया, मतलब इतना अच्छा, इतना अच्छा था क्योंकि आ, बहुत कुछ सीखने को मिलता था, क्योंकि हर दिन हमने रिव्यू करना, उनसे बातचीत करना, और रेसिडेंशियल में वो सुबह से शाम तक एक ही काम होना है, painting रिलेटेड डेमो दे रहे हैं मास्टर लोग, और उसके साथ जो जो प्रोफेशनल आर्टिस्ट है, मतलब अच्छे लेवल पे आर्टिस्ट वो भी जुड़ते हैं जब, उनसे भी शेयर होता है। और हर लेवल में आर्टिस्ट जब ग्राउंड लेवल पे इस तरह से शेयर करते सिखाते हैं, काफी अच्छा रहता है। तो वो जो एक सिखलाई मिला था तब से लेकर के जो तबके है अभी भी आते हैं, और उसके बाद वाला तो आते ही है, जिसके कारण हमें बहुत कम समय में हर सारे सीट जो है हाउसफुल होता है। और एक अच्छी बात है, मेंटेन रखा है कि हर किसी के लिए कुछ करने की। तो हमारा एम ही रहता है कि हर वक्त कुछ ना कुछ नए आर्टिस्ट को लेके आना। फिर उसके बाद शुरुआत हुआ हमारा वाराणसी। वाराणसी में भी इसी तरह से हमने इवेंट किया, इवेंट सक्सेसफुल रहा। वाराणसी के बाद हम गए कोलकाता। कोलकाता कोलकाता में था अपना art टूर था, ऐसा रखा था हमने। तो वहाँ पर भी विश्वाल सर आए और बिक्कन sir, Sikandar sir, Nishi sir, सभी आए, सब अपने अपने खर्चे करके आए और खर्चे करके आए, वहाँ पे काम करे, सब लोगों से मिले, तो काफी इंटरेस्टिंग हुआ ये चीज। तब तब यहाँ पे लगा कि निशी सर और मैं बात कर रहा था आ, कि इसे एक नाम दिया जाए। तो नाम देने में एकदम जो है मास्टरमाइंड है हमारा निशी सर है, जो उसके जो फीलिंग के साथ नाम निकलना, तो अक्सर जो इवेंट का जो नाम आता है तो निशी सर से ही आता है, निशी सर देते हैं जो नाम। और जैसे कि अभी आप जानते हैं कि कला सूत्र, तो आप देखो कि कितना बढ़िया है वो खजुराहो के लिए। तो इस तरह से जल तरंग, तो वाराणसी में जल तरंग, और पुणे में गया था ग्रीन वाश, है ना, कोलकाता में कुछ मीठा हो जाए, मतलब वाकई मतलब मतलब काफी अच्छा मतलब कभी दिल से टचिंग वाला मतलब जो वर्डिंग है वो सर लेके आते हैं। और इस
स्वर्ग में भी जाके आए हम लोग।
हाँ उसके बाद कोलकाता में आ, कोलकाता वाला काफी ज्यादा हिट रहा। उसके बाद हम बूंदी में दो बार गया, इसी साल गया, जनवरी में भी गया, नवंबर में गया, ठीक है। तो कश्मीर में गया, कश्मीर तो सुपर हिट रहा, और कश्मीर का जो लास्ट दिन था वो और ज्यादा सुपर हिट रहा Nishikant सर के लिए। तो अगर जिनको मालूम है तो
सही बात।
और फुल्स फुल्स के लिए उसका गुस्सा अभी भी है, जो <laughs> जिस तरह से कुल्स को हम बुला रहे थे वहां पे, तो अभी भी को या मालूम है। इस तरह से हमारा जर्नी चलता रहा और इसके बीच में हमने स्कॉलरशिप का भी इवेंट किया, तो लोगों ने काफ़ी पैसा हमें आ, इसी विश्वास से, इसी उम्मीद से दिया और हम वो काम भी किया है, उन स्टूडेंट तक पहुंचाने की काम किया जो इस फील्ड में अच्छा काम कर रहे हैं, थोड़ा सपोर्ट की जरूरत है। कुछ art मटेरियल्स हमसे खुद से art मटेरियल्स, क्लासेस अभी अभी कंप्लीट हुआ, जिन्होंने ज्वाइन किया, जो क्लासेस स्कॉलरशिप का मिला। इससे पहले भी हम कंटिन्यू कंपटीशन डालते थे, उसमें से भी निकाल के देते थे। अभी भी हमारे इस तरह से प्लान है जो ये Kalaarambh क्या है कि निशी सर मैं ऐसा कभी है ही नहीं, ये Kalaarambh हम सबका है, आप सबका है। जो भी एक बार नाम ले लिया, जो भी आपने एक बार देख लिया, उन सबका है। और इसी तरह से क्या सच्चे दिल से जुड़ा है और सभी का इतना सपोर्ट है, कभी भी किसी इवेंट मतलब दिक्कत नहीं आया, हर इवेंट में हर तरह के सपोर्ट मिला, चाहे रहने के लिए नहीं मिला हो, चाहे का स्टैंडर्ड बहुत ही डिलक्स हमने दिया हो, तो वहां से लेकर के हर चीज में एकदम सपोर्ट मिला हमें। इसी तरह से अभी भी, अभी भी हम जा रहे हैं, खजुराहो में जा रहे हैं, वहाँ पर भी ऑलमोस्ट हमारे जो पहला जो, जो रूम हमने होटल बुक किया था, उनका ओनली चार रूम बाकी है। जो पहला हमने ट्वेंटीज का हमने रूम लिया है, जो होटल है, वह उतना ही है, उतना ही मिला हमको अभी, चार रूम खाली है, आप सोचो। तो इस तरह से हर किसी का जो है दिख रहा है कि किस तरह से हम काम कर रहे हैं और आप सबों का सपोर्ट है, और इस तरह से जिस तरह से आप सब मिल रहे हैं, इतना प्यार दे रहे हैं, तो हम बहुत मतलब क्या बोलूँ, बहुत ऋणी होते जा रहे हैं कि आप सभी को बहुत कुछ देना है अभी, मतलब बहुत ही कुछ देना है, आप सबका प्यार है, ये सब कुछ जो भी है, बहुत कुछ सपोर्ट आप कर रहे हो। अभी यहाँ पे अगर जुड़े हो इतना देर से, तो ये एक प्यार ही जो है दिखाता है, एक फैमिली दिखाता है कि एक Kalaarambh जो है फैमिली है।
तो जितना मतलब मैं निशी सर नहीं है हमारे हमारे पीछे हमारे साथ बिल्कुल कंधे पे कंधे मिला के कूल्स है अपना बंसी का कुछ जो टीम है हमने हमारे साथ वॉलंटियर काम कर रहे हैं। अभी बंसी का है कनिष्ठा है वहाँ पे आ, आ, तगम मनी यहाँ पे अपना रुको ये बेंगलोर का पहले नाम लेता हूँ ज्यो ज्योति नहीं तो फिर गुस्सा हो जाएँगे। ज्योति सिद्धार्थ है ना फिर यहाँ से गुजरात से आरती मैम है। तो इस तरह से जो इनकी जो सपोर्ट मिला हमारे अर्नब बेड़ा जो है वेस्ट बंगाल से है तो ये जो टीम है टीम के साथ साथ एक्चुअली हम हमेशा हमें इस तरह से एडवाइस मिलते हैं और हम लेते हैं। हमारे जैसे जैसे केतन सर है और सब मेंटर आर्टिस्ट जितने भी मेंटर आर्टिस्ट है सिकंदर सर बिक्कन सर तो बिल्कुल ही मतलब इस तरह से रखा हमको कि आ, इनके छत्र छाया में हम तो कभी दिक्कत आ ही नहीं सकता। मतलब ये बिस्वाल सर है मिलिंद सर है हमारे ऊपर इतने सर है इतने सर के हम छत्र छाया में है कि हमें कभी दिक्कत आ ही नहीं सकता। और हमें इसी तरह से काम करना है हमें बहुत बड़ा नहीं करना है बहुत कुछ बड़ा नहीं करना हमको अच्छा काम करना है। और अच्छे काम वैसे ही धीरे धीरे इस तरह से स्प्रेड होते जा रहा है हमें देखने को मिल रहा है। और इसी तरह से आपके प्यार मिलते रहे मैं बिल्कुल मिलेगा मैं हम इसी तरह से काम करेंगे कि आपके प्यार हम लेते रहेंगे। और आपको भी जहाँ भी हो हम इस आर्ट फ़ील्ड में मदद करेंगे क्योंकि मुझे लगता है कि कुछ नहीं है इसमें कुछ भी नहीं है इस painting में बट आपको आपको थोड़ा फोकस करना है आपको खुद को खुद को एनर्जी देना है खुद को एनर्जी बना के रखना है कि आपको क्या करना है। बहुत समय वेस्ट करते हैं आप वाकई आप बहुत समय वेस्ट करते हैं और कहते हैं कि समय नहीं है है ना? आप आप सच बोलो ऐसे जो कहते हैं कि समय नहीं है वो कितना टाइम वो रील में निकलते हैं? वाई गॉड अगर आप खुद से ही खुद बता दो निकलते हैं ना सबके लिए समय है। तो painting करना ना ऐसा है कि अगर आप चाहते हो कि painting करना painting ऐसा नहीं कि एक डेढ़ घंटा दो घंटा करना ऐसा भी नहीं होता। दस पंद्रह मिनट भी कर सकते हैं आप। मतलब किसी दिन मिस नहीं होना चाहिए। और वो चीज जो जितना बढ़ाओगे समय उतना नेचर आपको सा मतलब उतना लौटाएगा। आप जितना आप इस इस तरह से काम करोगे तो वही लौटाएगा। आप आप अगर आ, मेरे यूट्यूब चैनल में जाके देखेंगे तो साल वाइज अगर देखेंगे मैं अपना एग्जांपल क्यों देता हूँ मैं दिन में दो तीन चार काम कर लेता हूँ। तो उससे क्या हो रहा है काम करने से क्या होता है इम्प्रूव हो जाता है। मेरे तीन महीने में इम्प्रूव हो जाता है। मैं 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 क्या बताऊँ मेरे को इतना पेपर लगता है ना मैं बताऊँ क्या निशी जी?
यस यस <laughs>
मेरे को इतना पेपर मेरे को इतना कलर लगता है कि मेरे मैं जो, जो मेरे मतलब <laughs> आ, कैसे बताऊँ?
कौन सा
<laughs>
सर भी थक जाते हैं पेपर दे, दे के।
हाँ, तो अभी मान लो कि मैं ब्रांड एम्बेसडर हूँ उनके, वो थक जाते हैं। उनके अलावा भी मेरे को बहुत खर्चा होता है कि ओनली मटेरियल्स को, मटेरियल्स लग रहा है, इतना काम करता हूँ मैं। अच्छी बात है ये कि इतना काम करता हूँ। पेपर अभी तो लाया था इतने सारे, सब खत्म हो गया। ड्रॉयर ऐसे निकल के देखा, अरे ये तो सब खत्म हो गया पेपर। देखो छोटा पेपर में करना पड़ा काम, वाकई पेपर छोटा कर लिया, ये क्लास का काम है। तो इस तरह से आ रहा है। अभी जैसे कि फुल इंपीरियल में भी काम करना, आज फुल इंपीरियल भी करके आया बाहर जाके, आउटडोर में फुल इंपीरियल फुल वीडियो आएगा plein air painting with Achintya channel पे। मेरे दो चैनल है, एक चैनल अचिंत्य हाजरा है, वहाँ पे छः सात सौ वीडियोस है। एक चैनल है प्लेन एयर painting विथ अचिंत्य, जो भी प्लेन एयर में काम करते हैं और कैसे काम करना, जो मेरे को मेरे को महसूस होता है उस समय, वो सब चीज मैं वहाँ पे बताते रहता हूँ और फुल फुल वीडियो मैं अपलोड कर रहा हूँ। जिनको सीखना है तो जरूर विजिट करें वहाँ पे, देखें, ताकि आपको सीखने को मिल जाएगा थोड़ा कि प्लेन एयर स्पॉट कैसे करना है और क्या-क्या किया जाता है और स्पॉट कैसा होता है, कैसे वहाँ से चेंज होता है चीज़ें, ये सब चीज़ें वहाँ पे सिखाया गया, दिखाया गया।
बिल्कुल।
इसके साथ साथ हमारे Kalaarambh में तो है ही है, हर किसी के चैनल पे है, जैसे पोर्ट्रेट के ऊपर भी बहुत सारे आप सेशन नीचे सर के पास है, इस तरह से हर किसी सर के जरिए आप देख सकते हैं। तो समय को अच्छा यूज़ कीजिए, अपना अपना शेड्यूल तैयार कीजिए। तो मेरे पास भी बड़ा एक शेड्यूल लगा हुआ है, वो शेड्यूल को देखते हुए भी वो, वो सिकंदर सर ने काफ़ी तारीफ किया इससे पहले भी वीडियोस में कि जाके देखा इंग्लिश इंग्लिश लिखा हुआ ये वो। एक्चुअली मेरा शेड्यूल बना है पूरा कि कब क्या करना है। अगर आप एक अगर आर्टिस्ट है, बिगिनर्स है या इस आर्ट फील्ड में है, आर्ट फील्ड में कुछ करना चाहते हैं, आपके शेड्यूल होना चाहिए दिन का। एक बेसिक है ये, मतलब बहुत ही बेसिक है कि आपके शेड्यूल के हिसाब से आप चलना चाहिए, टाइम टेबल होना चाहिए आपके। तो देखेंगे बहुत सारे टाइम आपको मिल जाता है, आपको मोबाइल देखने के भी टाइम मिल जाएगा बहुत सारे, मतलब एक घंटे की जगह तीन घंटा देख पाएंगे आप अगर मैनेजमेंट कर लिया अपने टाइम को। तो इसी तरह से चल रहा है और भी बहुत सारे काम करना है हमको। अभी बहुत मतलब कम पड़ जाता है समय, मतलब इतने सारे काम है हमें, बहुत सारे वर्कशॉप ऑर्गेनाइज करना है, इवेंट करना है, कंपटीशन की सोचता हूँ, बहुत कुछ है। और ऐसे जो अभी हमारे पास एक है सिद्धार्थ भी जुड़ा है, काफ़ी अच्छा आर्टिस्ट है। तो इस तरह से जो भी वॉलंटियर है, हम इन फ्यूचर जब ऐसा नहीं कि फ़ोन पे आपसे बात किया और आपको मैं Kalaarambh के पार्ट नहीं बना सकता, जब तक आपसे मैं हम सामने सामने नहीं मिल पाते और आपको ना जान पाए। तो इस तरह से आप ज़रूर वॉलंटियर आइए, Kalaarambh को सपोर्ट कीजिए और हमारे मेंबर बनिए और काम कीजिए। और हमारा भी फोकस रहता है कि आपको किस तरह से जो भी आप लेवल पे है वहाँ पे आपको सिखाया जाए, आपके प्लेटफॉर्म दिया जाए, वो हमारा फोकस रहता है इस Kalaarambh के ज़रिए। और इसी तरह से चल रहा है, जो भी जुड़ रहा है कुछ ना कुछ बेनिफिट देने की कोशिश कर रहा है। अभी भी इवेंट में जैसे आप मानेंगे नहीं, आ, यहाँ पे आ, अपने आ, जो खजुराहो में है, आ, पूरा नाम क्या है सर? विजय अचरेकर सर है ना?
हाँ।
यस, तो विजय विजय अचरेकर सर का एक तारीफ मिलना, मतलब उन्होंने अगर किसी को गुड कह दिया ना तो मान लो बहुत बड़ा अवार्ड मिल गया आपको। तो वो वैसे सर आ रहे हैं वहाँ पे, आप समझ लो। फिर मनोज सकले सर है, विश्वास सर भी है, सिकंदर सर है। तो ये जो आप समझ लो वो चार दिन ऐसे शहर के अंदर रहना, मतलब क्या हो सकता है, क्या पॉसिबिलिटी है सीखने के लिए, मतलब बहुत कुछ है, आपको बस लेना है। और रेसिडेंशियल के अंदर वो काफ़ी अच्छा हो जाता है, बहुत ज़्यादा टाइम मिलता है आपको और रिव्यू कर लिए, हर एक आपको रिव्यू दे सकता है, देता ही भी है, हम देते ही बिल्कुल। हम तो अभी बहुत एक्टिव हो चुका है, इवेंट को कैसे मैनेज करना है, कैसे टाइम करना है, क्या बहुत सिस्टम में चलता है इवेंट। तो आप
बूंदी वाला बहुत जबरदस्त रहा था सर, जो सेशन भी हुए थे ना शाम को।
सीजन मतलब वो ही है ना कि दिन पे दिन ऐसा नहीं कि बूंदी में है तो वहाँ पे नहीं होगा, वहाँ पे और ज्यादा हम एक्स्ट्रा कुछ सोच रहे हैं और हमारा प्रयास भी ऐसा ही है। हम देखिए, हम ऑर्गेनाइजर नहीं है, हम खुद एक आर्टिस्ट है। Kalaarambh का जो भी हम इवेंट कर रहे हैं एक आर्टिस्ट कर रहे हैं, ऑर्गेनाइजर के एंगल्स पे नहीं नहीं कर रहे, एक आर्टिस्ट के एंगल्स पे कर रहे हैं। तो आप कई बार ये चीज को अगर भूल जाते हो कि देखना कि फिर वो गल बहुत गलत है, क्योंकि हम पहले खुद एक आर्टिस्ट है और हमें खुद का चिंता है, आपको छोड़िए, हमें खुद का चिंता है अपने काम पे इम्प्रूवमेंट, अपने काम को आगे ले जाने का, तभी ना जाके ये सब चल रहा है। आपको भी इम्प्रूवमेंट दिख रहा है हमारे काम में, तभी हो रहा है कि हम ऐसा नहीं कि ऑर्गेनाइज कर रहे करके इस चीज को साइड में नहीं, ये हमारे पहले है, ये पार्ट हमारे पहले है। और हमारे जो भी कोऑर्डिनेटर है, जो भी हमारे साथ जुड़ा हुआ है, उनका भी काम इम्प्रूवमेंट देखिए आप, क्योंकि हमें ऐसा लगता है कि हमारे काम पहले होना चाहिए, फिर अपना Kalaarambh मजबूत हो जाएगा। और Kalaarambh मजबूत इसलिए ही है कि हम अपने काम में ज़्यादा चिंतित हैं। तो जब हम अपने काम में चिंतित है, आप सोचिए आप आएंगे तो आपको छोड़ देंगे क्या?
आपको भी सीखना पड़ेगा, आपको भी सिखा के रहेंगे। तो ये हमारा प्रयास है, एकदम सच्चाई है जो भी है आज आपको शेयर किया मेरे लाइफ से लेकर के ये Kalaarambh तक, Kalaarambh प्लेटफॉर्म तक, ये जो दिन है और इस तरह से आपकी जो प्यार है दिन पे दिन जो बढ़ रहा है, बाकी मैं thank you बोल के उसको मतलब पूरा नहीं कर सकता। तो आगे आगे हम उसी तरह से काम करेंगे ताकि आपको आपने जो इतना प्यार दिया उसको हम आपको थोड़ा थोड़ा करके लौटा पाए। और इसके साथ मैं निशी सर को वाकई बहुत ही thank you करना चाहूँगा बिल्कुल ही कि इतना खूबसूरत आपने पोर्ट्रेट मेरे एकदम मूड को कैप्चर किया, एकदम वाह।
ये पोर्ट्रेट मेरा है।
हाँ चलो
बहुत जबरदस्त, बहुत जबरदस्त।
मजा आ गया।
ऋषि सर एक बार रेफरेंस फोटो भी दिखाइए सामने अगर पॉसिबल है तो।
अभी बोलिए, आपको थोड़ा बीच में क्या छूट गया या कुछ आपको लगता है कि क्या ऐसा टॉपिक पूछना था, लाभ भी बता दिया तो।
अरे सर वो
हाँ, ये, ये बहुत इम्पोर्टेंट है कि मुझे अच्छा लगता है कि Kalaarambh के जो बैचेस मिलते हैं, जैसे आपने बूंदी में दिया या मेरे पास में स्वर्ग का है, तो मैं उसे एज, एज अ मॉन्यूमेंट करके मैं जतन करके रखता हूँ, मेरे यहाँ पे लगा के रखता हूँ।
जी।
क्या बात,
क्या बात है,
जैसे हम लोग, हम लोग कहीं पे भी मिलिट्री है, मैं एनसी के, एनसीसी कैडेट था मैं, तो जहाँ पे भी कैंप पे जाता था तो वो कैंप का एक, अ, मॉन्यूमेंट मिलता था जिसको हम लोग बैच रहता था, जिसको हम लोग संभाल के रखते थे। तो मैं Kalaarambh के सारे वो बैचेस संभाल के रखा, एक दिन उसको माउंट के ऊपर लगा के फिर मैं उसको सेलिब्रेट करूंगा।
क्या
ये बहुत पॉजिटिव पॉइंट है कि एक मेमोरी उसके साथ में जुड़ी रहती है, इसे कंटिन्यू करना चाहिए।
जो भी आप, आप, आप में से कोई भी अगर कुछ शेयर करना चाहे जरूर शेयर कर सकते हैं।
सर ललिता जी पूछ रहे हैं कि एक दिन में कितना प्रैक्टिस, कितने घंटे प्रैक्टिस रिकमेंड करेंगे आप?
आ, आ, मेरे को पूछ रहे हो निशी सर को? मेरे को?
आपको ही पूछेंगे ना सर।
अच्छा ठीक है। तो ऐसा है कि देखो, आ, painting ना अंदर चलना चाहिए, मतलब जरूरी नहीं हो पेपर पे उतरे, आपके सोच में painting होना चाहिए।
हाँ,
आपके जब भी आप आसपास जब भी कहीं देखते हो वो आपको painting होना चाहिए, आपके कंपोजिशन होना चाहिए, वहाँ पे आपको दिखाई देना चाहिए वहाँ पे एक painting बन सकता है। तो वहाँ से शुरुआत हो जाता है आपके painting करना। और कितना करना ऐसा कोई नहीं है कि बहुत सारे कर लेंगे तो बहुत अच्छा रिजल्ट होगा।
धीरे धीरे आप आ, मतलब धीरे धीरे आप बढ़ाते जाइए आपके। देखो जितना जितना करेंगे उतना तो अच्छा है, क्योंकि जितने करेंगे वो डिफरेंट कंपोजिशन होगा, डिफरेंट चीजें आपको सीखने को मिलेगा। डिफरेंट करेंगे डिफरेंट कंपोजिशन डिफरेंट सीखने को मिलेगा, और जितना ज्यादा करेंगे उतना अच्छा होगा ही ऑब्वियसली। ऐसा कोई फिक्स नहीं कि मैंने तीन दिन फिक्स पकड़ के चलो तो इतना अच्छा हो जाएगा, ऐसा कुछ नहीं है। आपने उस कंपोजिशन से क्यों कर रहे हो, क्या ऐसा अच्छा लगा, उसका सवाल भी आपको होना चाहिए, है ना, तब आप सीखेंगे ज्यादा जल्दी। अगर कुछ देख रहे हो आपको, अगर वो पुश कर रहा है बनाने के लिए तो क्यों कर रहा है, है ना, तो उस चीज को भी थोड़ा सा आपको सोचना है और इस तरह से स्टार्ट करो। मतलब ये मत पूछो कि कितना करना चाहिए, अच्छा लग रहा है कर डालो। कई बार हमें माइंडसेट क्या होता है कि ये बहुत अच्छा कंपोजिशन सेव कर लिया, हाँ वो बहुत अच्छा कंपोजिशन, दुनिया भर के सेव पड़ा है, कोई हिल नहीं रहा वहां से, वहीं पे स्टोर होते जा रहा है। ऐसा नहीं चलेगा, आपको करना है इमीडिएटली, उसी समय करो। और मैं बताऊं, जो भी आ, मतलब इस आर्ट से जर्नी आगे बढ़ाना चाहते हो, आपके कैसे भी हो, आपके घर में जो भी सेटअप है, आपके एक स्टूडियो सेटअप होना बहुत अच्छा रहता है, क्योंकि वहाँ पे एकदम लेआउट रहेगा सामान। जैसे कि मेरे स्टूडियो की बात कर रहा हूँ, आपको बहुत ज्यादा कांच का घर नहीं चाहिए, आपको बहुत ज्यादा एसी वेसी नहीं चाहिए। मैं नॉर्मल से वहां तक बात कर रहा हूँ, जिनके तो है उनके क्या कहना, जिनका नहीं भी है एक टेबल डाल दो, कम से कम टेबल चेयर डालो, वहां पे अपना सामान लेआउट रखो, ताकि वो बार बार निकलने के झंझट में आप काम ना करो, वो बहुत ये होता है। बट आपके वो कई जगह सेटअप है ना, आप क्विकली कुछ ना कुछ तो कर सकते हैं। आपको दस पंद्रह मिनट बीस मिनट मिला, आप कुछ तो कर सकते हैं ना। अभी पूरा फोल्ड करके पैक करके रखा, उसको निकल के पहले मन नहीं करेगा, जब तक आपको वो एक कंपोजिशन मिला, मूड बना, तब तक वो नहीं मिलेगा, मतलब वो निकलते निकलते वो एनर्जी डाउन हो जाएगा। तो ऐसे मतलब नहीं होना चाहिए, आपका सेटअप होना चाहिए। खूब करिए painting, जितना करेंगे उतना ही अच्छा है, खुद के लिए कीजिए, है ना।
Sir happy birthday, Bharti this side.
अरे thank you, thank you Bharti ji.
Sir आपने जो बोला ना अभी सेटअप रखिए, तो सेटअप तो हर घर के एक एक कोने में भी पड़ा हुआ है, मतलब टेबल में इतना फुल हो जाता है सामान कि जमीन पे आ गए, जमीन से आके एक बेडरूम से कॉर्नर से लेके हॉल के कॉर्नर तक हर जगह पे थोड़ा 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 रखा।
जी। हम्म।
अभी यहाँ पे वाटर कलर कर रहे हैं, वहाँ पे पोस्टर कलर कर रहे हैं, कुछ ना कुछ चलता रह रहा है। तो
नहीं अच्छा है ना थोड़ा सेटअप रहने से।
हाँ वो तो पड़े रहते हैं। और I agree with Ketan sir भी कि अ, मेरे लिए भी Kalaarambh के जो बैचेस है ना बहुत स्पेशल है। मुझे जब भी उनको देखती हूँ मुझे वो पूरा I go back to Bundi, I go back to Kashmir, मुझे अच्छा लगता है हर बार उसको देख के। तो इट्स ग्रेट मेमोरी Kalaarambh के साथ।
चलिए थैंक यू। ये आ, जारी रहेगा हमारा इस तरह से कुछ ना कुछ यादें और अच्छा कुछ हम दे पाए इन फ्यूचर, जरूर कोशिश करेंगे।
डेफिनेटली।
और कोई सवाल जरूर करिए, और जो भी आता है।
हम बहुत कुछ तो नॉलेज नहीं है, जितना भी कुछ है प्रैक्टिकली है अपने लाइफ से। देखिए मैं Art कॉलेज में आपके मेरे लाइफ हिस्ट्री से Art कॉलेज से मैं हूँ नहीं, जो भी कुछ सीखा मेरे सामने है, जितने भी सर लोग आ, सभी से मैंने सीखा, ए टू जेड सभी से, जूनियर से लेकर के सीनियर सभी से सीखा है। तो इस तरह से आ, कर सकते हैं, हर कोई कर सकता है। ऐसा नहीं कि आपको Art कॉलेज से ही होना पड़ेगा, ऐसा कुछ नहीं है। जो कॉलेज से है वो तो अच्छी बात है, वहाँ पे तो प्रॉपर आपको थ्योरी से लेकर के सब कुछ सीखने को मिल रहा है, बहुत अच्छी बात है। जो नहीं है वो भी ऐसा नहीं है कि आप उतना ज़्यादा सीखना है उससे, जो कॉलेज से नहीं है उसको और ज़्यादा सीखना है, तब ना जाके आपको कुछ ज़्यादा होगा, अच्छा होगा।
पूछो। स्पीकर खोल के क्या पूछना चाह रही हो?
पूछो पूछो।
<laughs>
बन गई।
Hello sir,
Hello,
happy birthday to you sir.
thank you, thank you.
Sir मैं पूछना चाहती हूँ कि सर ये Kalaarambh से जुड़े कैसे?
आप जुड़ चुके हैं?
जुड़ चुके सर कैसे?
हाँ आप <laughs> बधाई हो, आप जुड़ चुके।
बधाई।
ऐसे मतलब एक तो है कि Kalaarambh से जुड़ना क्या है कि Kalaarambh का इंस्टा पेज है जहाँ पे सबसे पहले अपडेट मिलता है, जो भी कुछ हम events करते हैं, जो भी कुछ शेयर करते हैं, चाहे स्कॉलरशिप से लेकर के कंपटीशन, रेजिडेंशियल, कुछ भी डेमो जो भी चल रहा है संडे टू संडे, जो भी हम देने की कोशिश कर रहे हैं, ये सब वहाँ पे आप एक बार फॉलो कर लिया तो आप Kalaarambh के मेंबर हैं।
ओके सर।
अभी जुड़ना कैसे कि आपको लगता है कि चलिए अभी खजुराहो आ रहा है तो मैं वहाँ पे जाता हूँ, या बेंगलोर में वर्कशॉप हो रहा है वहाँ पे मिलता हूँ, तो जब आपको आना है तो और ज्यादा सामने से जब मिलेंगे और ज्यादा अच्छी तरह जुड़ेंगे, है ना।
हाँ सर।
तो इस तरह से।
सर जैसे अभी खुज अ, खजुराहो में वहाँ पे अ, Art मार्ट लगने वाला है, तो सर मैं उसमें पार्टिसिपेट करना चाहती हूँ, तो सर वो कैसे करूँ?
हाँ, एक, एक मिनट, ये तो Art मार्ट का थोड़ा सा आप लोग कंफ्यूजन कर रहे हो। Art मार्ट Kalaarambh का नहीं है पार्ट।
Okay sir.
Art mart जो देख रहे हो आप वो Kalaarambh का नहीं है। बहुत सारे ऐसे कंफ्यूजन आ रहा है, देख, दिखाई दे रहा है कि Art मार्ट के ऊपर मेरे को पूछा जा रहा है, तो Art मार्ट Kalaarambh का नहीं है। खजुराहो में residential workshop हो रहा है वो Kalaarambh का है, जो कि इंस्टा पेज में आपको मिलेगा, Kalaarambh के इंस्टा पेज में।
जी सर। तो सर फिर उसके लिए कोई फीस वगैरह भी होगी?
जी हाँ जरूर होता है, रहने खाने के लिए तो लगेगा ना। तो <laughs> तो उसका फीस वगैरह है, तो आप व्हाट्सअप करें या डीएम करेंगे जहाँ पर भी आप देखते हैं, तो आपको वहाँ पे प्रॉपर आपको दिया जाता है उसकी पीपीटी, उसके अंदर क्या क्या आपको बेनिफिट मिले, क्या क्या मिलेगा,
हाँ सर। हाँ। हम्म।
है ना। तो ये सब कौन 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 सर आ रहे हैं वहाँ पे वर्कशॉप में वो दिखेगा।
जी सर।
इस तरह से।
ठीक है sir, thank you sir.
Welcome ma'am. तो विक्रम सर अब भी कुछ थोड़ा सा जरूर तो लफ्ज सुनाइए हमें। तो विक्रम सर हमारे मेंटर हमेशा सपोर्ट किए Kalaarambh को, तो मैं चाहूँगा सर कुछ जरूर शेयर करें।
नहीं, बहुत अच्छा लगा। मतलब, अ, कब से हम शुरू हुए? साढ़े नौ से शुरू हुए हैं अभी तक, लेकिन, अ, ऐसा लग रहा है कि ऐसे ही अभी, अभी बात करनी शुरू की है, डेढ़ घंटा हो गया।
<laughs>
तो आप इतने अच्छे से बात करते हो, ये तो हमने पहले भी सुना है। मतलब मुझे अभी भी याद है कि हम लोग जब फर्स्ट टाइम, अ, हम लोग काफी बार मिले थे, लेकिन शिलोंग में हम लोग रात को, अ, मिलिंद सर, विश्वास सर, हम लोग रात को वो बैठे थे, तब तुमने बहुत सारे किस्से बताए थे तुम्हारे लाइफ के।
यस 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 हाँ। यस यस कोई इंसिडेंट वाला थोड़ा सा ये हो जाता।
ए, वाला, तो वो सुन के मैं एकदम, अ, पागल हो गया था कि क्या है लाइफ। और, अ, आपने बहुत अच्छे से आपका पूरा एक्सपीरियंस इतने अच्छे से एक्सप्लेन किया है और इतना अच्छा लग रहा है, it's very inspiring, very nice.
सही है। Thank you sir ji.
और मुझे लगता है कि इस तरीके के सेशंस और होने चाहिए। हम लोग डेमोस तो देखते ही हैं, लेकिन आज डेमो सेकेंडरी हो गया है और जो एक्सपीरियंस है ये प्राइमरी हो गया है यहाँ पे। इसमें एक्चुअली शुरू से लेके अभी तक इतनी सारी चीजें आपने बताई है ना इम्पोर्टेंट। अभी आपने देखा होगा कि मैं भी इंस्टाग्राम पे कुछ कुछ वीडियोस के क्लिप्स डाल रहा हूँ, मास्टर टिप्स अलग-अलग।
जी। ओके।
तो आज का जो पूरा सेशन है ये पूरा मास्टर टिप के इसमें जा सकता है।
यस।
बहुत बहुत, अ, अ, अच्छे टाइम पे ये वीडियो बना है, अ, क्योंकि ये अभी, अ, आपने जिस मेहनत से, आप जिस, मुझे पता है कि आप जिस, अम, स्पीड से काम करते हो, जिस पैशन से काम करते हो, मतलब बहुत ही, मुझे लगता है कि सब लोगों ने ये वीडियो बार-बार सुनना चाहिए। इस वीडियो में बहुत सारी चीजें, बहुत ही इम्पोर्टेंट चीजें, मतलब हर आर्टिस्ट, जो भी सीनियर आर्टिस्ट होते हैं, अगर आप उनसे पूछेंगे तो वो आपको यही जवाब देंगे टाइम के बारे में, पैशन के बारे में। तो मैंने देखा है कि हमारे इंडस्ट्री में आर्टिस्ट लोग बहुत, अम, थोड़े से लेजी होते हैं। मतलब इसमें कोई बुरी बात नहीं है, क्योंकि आर्टिस्ट हमेशा अपनी दुनिया में खोया हुआ रहता है। लेकिन आपको, अ, एक गोल रखना बहुत ज़रूरी है। जिस तरीके से आप दिन में तीन तीन चार चार काम करते हो, और आप वीडियोस भी बनाते हो, आप प्लेनर भी करते हो, आप क्लास भी लेते हो, आप इंग्लिश भी सीख रहे थे, आप और कुछ भी सीख रहे थे, बहुत सारी चीज़ें आप एक दिन में करते हो, तो ये बहुत अच्छी चीज़ है।
जी।
और ये जैसे अभी आ, साल का एंड है ना, मैं भी ऐसे ही करता हूँ आजकल, तो ये ईयर एंड है तो हमेशा last I think last year भी आ, हमारा ऐसे ही लाइव हुआ था, तब आपने पूछा था इस साल का ये क्या है, रेजोल्यूशन क्या है, तो मैंने भी बताया था। तो हमें, हम आर्टिस्ट लोगों को भी अ, अगले साल जो नया साल शुरू होने वाला है, तो ये बहुत ज़रूरी है कि आपको अगले साल क्या काम करना है, आपको अगले साल क्या अचीव करना है, आपको अगले साल कितना काम करना है, या अगले साल के छः महीने तक आप खुद को कहाँ पहुंचा हुआ देखना चाहते हो। तो जब तक ये गोल डिसाइड नहीं होगा ना, तब तक हमारी मेहनत या आर्टिस्ट लोग बड़े मूडी होते हैं, तो मुझे लगता है कि वो रीज़न नहीं देना चाहिए।
राइट,
और स्ट्रगल तो होता ही है, और मैं तो कहता हूँ कि स्ट्रगल होगा तो ही आप आगे जाते हो।
ज़रूर।
जैसे आपको तो पता है, हम, हम सब लोगों के लाइफ में स्ट्रगल ने ही हमें पुश किया हुआ है। तो बहुत अच्छा एक्सपीरियंस था, और स्पेशली आपके जैसे बंदे ने जिसने आधी लाइफ पहले ही डिफेंस में, आर्मी में बिताने के बाद, मतलब बचपन से ही था, लेकिन फिर भी 19 साल जब आप डिफेंस में रहते हो तो आपका पूरा दिमाग
सही
किसी और जोन में रहता है। और फिर आपने, लेकिन आपके अंदर आपने वो जिंदा रखा, वो आग जिंदा रखी इतने सालों तक, और इस तरीके से आपने इसको, उस आग को बाहर निकाला, आपके पैशन को।
सही है।
ये बहुत बड़ा एग्जाम्पल है, मतलब ऐसे काफ़ी कम एग्जाम्पल्स होते हैं।
सही है।
तो वेरी नाइस, वेरी नाइस, बहुत अच्छा लगा।
Thank you.
और बहुत ही अच्छे आप एक ट्रेंड सेटर हो, मैं तो कहूँगा कि everything is easy, everything is possible, your example of that. So I think सब लोगों ने अचिंत्य सर से ये सीखना बहुत ज़रूरी है। इवन Nishikant, तो आप दोनों की जो जोड़ी है वो अनमैच <laughs> जोड़ी है, और मेरी और सिकंदर भाई की भी जोड़ी एकदम खतरनाक है, मतलब एकदम मिलते हैं।
मस्त। सही है।
तो आप दोनों में बहुत एनर्जी है, और मैं जब भी देखता हूँ आप दोनों को, आप हर मीडियम में काम कर रहे हो, दिन में काम कर रहे हो, रात में काम कर रहे हो, इवेंट्स ऑर्गेनाइज कर रहे हो, फैमिली को संभाल रहे हो, तो आपकी फैमिली भी आपको सपोर्ट कर रही है। इसमें आपकी फैमिली का भी बहुत बड़ा
जी।
हाथ है। तो मैं सीमा भाभी को, आपके मम्मी डैडी को, सभी को मैं बहुत अप्रिशिएट करता हूँ जिन्होंने ये कुछ किया है। तो यस, तो बहुत ही अच्छा, बहुत ही अच्छा।
सही बात है। हाँ एक्चुअली सर ने अ, एक मेन पॉइंट बताया कि अ, ये जो सपोर्ट हमारे जो फैमिली बैकग्राउंड से एक्चुअली उस समय था कि बहुत कुछ वहाँ से मतलब फौज में बैठे मुझे ध्यान रखना पड़ता था। यहाँ आने के बाद मेरे वाइफ ने सोचा था कि ये रिटायर होके आया तो मेरे जिम्मेवारी शायद कम हो जाएँगे, तो जिम्मेवारी उससे ज्यादा हो गया। अभी वो ज्यादा मतलब सारे कुछ मेरे को फ्री कर दिया था कि मैं ज्यादा अपने इस फील्ड में ज्यादा काम कर पाऊँ। तो वाकई मैं काफ़ी खुश हूँ कि मेरे फैमिली सपोर्ट काफ़ी अच्छा है कि इस तरह से मैं इस फील्ड में मैं दिन रात करता हूँ और मेरे मैक्सिमम समय मेरे पास में ही रहते हैं, वो देखते ही है कि आ, कितना <laughs> जो भी करता हूँ।
मुझे लगता है कि सीमा
जी सर।
और मुझे लगता है सीमा आपसे भी ज्यादा थोड़ी तेज है, क्योंकि जब भी हम लोग मिलते हैं तो सीमा भाभी आप हंसो मत पीछे से, मुझे पता है। <laughs> तो अभी हम लोग कहाँ गए थे लास्ट टाइम? किसी इवेंट में गए थे और शायद एक दिन एक्स्ट्रा हम लोग रुके, तो अचिंत्या ने बोला बीबी डांट रही है, एक दिन का कितना क्लास का नुकसान हो गया। <laughs>
अभी कानपुर की
हाँ, कानपुर के कानपुर।
सही है।
तो ये बहुत जरूरी है, वो पुश मिल रहा है ना, आप तो खुद हो ही पंचुअल, बट ये बहुत अच्छी बात है और सीमा भाभी ने बहुत अच्छे से संभाला है सब कुछ।
आ, यहाँ पे मैंने आ, एक चीज भी देखा कि आ, जिस तरह से हम हम जैसे फौजी होते हैं और आर्टिस्ट, आप मानेंगे नहीं, आपको अगर नहीं मालूम कि जो मेंटालिटी के जो लेवल्स है आर्टिस्ट और फौजी की बराबर है। मैं आपको क्लियर कर देता हूँ, जो मेंटालिटी लेवल है इतना स्ट्रांग है एक आर्टिस्ट का लेवल, आपकी सोच में वो शक्ति है, तभी ना आप इतना बना सकते हो, आप कर सकते हो। मैं बताऊँ कि आप कर सकते हो, क्योंकि मेरे लाइफ में ऐसा लगा कि कुछ चेंज हुआ ही नहीं है, प्रैक्टिकल भी नहीं है और मेंटेलिटी भी नहीं है। प्रैक्टिकली तो नहीं है कि सामान उतना ही ढो ढो के लेके चलता हूँ, काम वही जंगल में जाके या सुनसान में अच्छा लगता है ना, जो फौज में था वो प्रैक्टिकली हो गया। और मेंटालिटी की आप इतना स्ट्रांग होते हैं एक आर्टिस्ट, सोचते ही कमजोर है या नरम दिल के होता है, नहीं होता है, उतना ही स्ट्रांग होते हैं एक आर्टिस्ट, उतना ही स्ट्रांग है, कुछ भी कर सकते हैं आर्टिस्ट। तो आप अपने आप को नहीं जाना तो मैं बता दूं आप बहुत स्ट्रांग हैं और आप बहुत कुछ कर सकते हैं। तो नितिन
इसी के साथ निशी सर का भी वो पूरा हो गया है पोर्ट्रेट। सर एक बार कर दो।
अभी नहीं करेंगे।
डिनर करने लग गए क्या सर आप?
हैप्पी बर्थडे करने आ रहे
अरे बाप रे, great great, thank you,
Wish you, wish you very happy birthday.
thank you, thank you so much ma'am.
How was the day?
एकदम आज तो आ, सभी मिलके इतना प्यार बरसाया कि मैं बिल्कुल <laughs>
Celebration घर पे?
बिल्कुल बिल्कुल घर पे आ, अपना तो यही है सेलिब्रेशन। ये जो इतने बड़े फैमिलीज के साथ हूँ, इससे बड़ा सेलिब्रेशन नहीं है।
केक वगैरह? हाँ हाँ हाँ।
मेरे घर में भी इतना बड़ा नहीं है जो जो ये ये इतना बड़ा प्लेटफॉर्म है, इतना बड़ा सेलिब्रेशन हो रहा है और चार लोगों ने मिलके इतना अच्छा कर रहा है।
हाँ, और आज अब
Thank यू। और नेक्स्ट ईयर कोशिश कीजिएगा जरूर एक कहीं पे मिल के हम करें ताकि, है ना, जरूर।
हाँ, दिसंबर में ना ये वेकेशन का ही पीरियड है वैसे भी आपका बर्थडे।
हाँ दिसंबर में, दिसंबर में मिलते या तो मार्च में मिल जाते जाके, है ना।
हाँ हाँ, मार्च में, मार्च में इनका बर्थडे किया था। <laughs> वाराणसी, वाराणसी।
हाँ वही।
होने
हाँ जरूर जरूर।
Thank you.
तो बाकी लोग सोच रहे हैं हमारा कब होगा फिर। <laughs> ऐसे नहीं चलेगा,
सब, हाँ, सबके बर्थडे के मंथ में एक एक टूर, टूर रखना पड़ेगा फिर।
तो रखना पड़ेगा। राइट राइट, सब अपने फैमिलीज है तो जरूर है।
हाँ, रखना पड़ेगा।
और जब भी हम कभी इवेंट में जाते हैं जरूर हमें शेयर कीजिए, क्योंकि वाराणसी में ऐसा हुआ था, इनके साथ साथ और भी हमारे, आ, जो मैडम, उनका नाम क्या था सर?
हाँ हाँ, अजून एका मॅडम तुमच्या
पिया, पिया, पिया,
Priya ma'am, Priya
हाँ हाँ
पिया मैम का भी बर्थडे था, तो इस तरह से जो भी इवेंट आ रहे हो आपकी अगर बर्थडे है तो जरूर हमें बताइए, ताकि बढ़ चढ़ के हम भी सेलिब्रेट करें आपके बर्थडे, जहाँ पर भी इवेंट हो रहा है वहाँ पर, तो अच्छा लगता है। Thank you ma'am, thank you so much.
Okay bye bye.
Okay, बहुत
बहुत बढ़िया, बहुत अमेजिंग सर।
मजा आ गया।
अभी पूछे ब्रश पेपर बीपर सब सब बताऊंगा मैं कल। <laughs>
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 एक्चुअली, uh, क्या है कि मटेरियल, uh, तो आप कौन सा भी यूज कर सकते हैं, लेकिन, uh, जैसे कि चिन्मय जी ने जो मुझे टेस्टिंग के लिए एक, uh, लेनियन का, uh, एक ऑप्शन दिया था कैनवास का, काफी सस्ता और काफी अच्छा, uh, कैनवास है। मैंने फर्स्ट टाइम ट्राई किया, मजा आ गया। तो ब्रशेस तो मेरे पास जो पड़े हुए वही ब्रशेस यूज करता हूँ। सबसे ज्यादा, अ, खुशी इस बात की हो रही कि जिसको हम, अ, चाहते हैं, मतलब, अ, तो उनका पोर्ट्रेट बनने के लिए फिर आसान हो जाता है। आपको जो पहचानते नहीं ना, उनका पोर्ट्रेट बनने में काफी दिक्कतें आती है, आपको उसका फीलिंग नहीं आता है। तो पोर्ट्रेट भी बनाते समय आपको उस कैरेक्टर को, अ, जर्नी जानना बहुत जरूरी है, या उस कैरेक्टर को समझना बहुत जरूरी है। खाली पोर्ट्रेट तो हम कॉपी कर ही लेंगे, लेकिन जैसे अमिताभ का कॉपी किया, इसका, आप उनको नहीं जानते, आप बस उन्होंने उनको इस पे देखा है आपने। तो मेरे जितने भी पोर्ट्रेट है ना, तो मैं खुद के रेफरेंस उसको मैंने साधु भी रहेंगे तो उनके साथ मैंने टाइम स्पेंड किया है, उनकी बातें सुनी है। तो जो भी आप पोर्ट्रेट करते हैं ना, उससे रिलेट होना चाहिए आपको जो भी करना है, तो ही कुछ ना कुछ निकल आएगा।
तो यहाँ पे वही है कि मुझे पता है उनका क्या मूड से क्या है तो शायद वो पकड़ लिया मैंने।
बहुत अच्छा, मजा आ गया।
बहुत ही मजेदार, बहुत ही मजेदार।
वाओ सर।
तो अभी सर आपका डिनर आया होगा निशी सर, है ना?
अभी क्या क्या
डिनर आया होगा आपका भी।
डिनर मेरा कभी खा लेता हूँ, मेरा इतना इशू नहीं।
सर यहाँ पे पक्का आर्मी मैन लग रहा है।
है ना? तो बहुत सारा मजा आ गया, इतने सारे लोग जुड़े एक्चुअली उनके प्यार की वजह से। मतलब एक आर्मी मैन होके उनके अंदर एक सॉफ्टनेस है जो हमारा हमारे यहाँ महाराष्ट्र में बोलते हैं उसको फनस कहते हैं, कि बाहर से दिखने में आपको स्ट्रांग दिखेगा लेकिन अंदर से बहुत मीठा होता है। तो उनका कैरेक्टर शायद आपको सब पता है। शायद मुझे मैं दिखने में कितना सॉफ्ट हूँ लेकिन मेरे अंदर से कभी कभी गुस्सा निकल आ सकता है, लेकिन उनके अंदर से वो हमेशा कूल ही रहेंगे। वो हमेशा आपको डांटेंगे भी, वो डांटने में भी आपको खुशी हो जाएगी कि अरे मुझे डांटा है।
<laughs> थैंक यू जी।
हाँ, ए, एक बंदे को हम सभी ने डांटा जिसको सिर्फ अचिंत्य सर ने नहीं डांटा।
कौन है वो?
उसका नाम नहीं बताएँगे।
दिन भर सोने वाली?
नहीं सर।
नहीं नहीं नहीं,
समझ गए।
रिसेंट वाला है वो भाई, कैसे भूल सकते हो?
अच्छा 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 अच्छा। नहीं, मुझे बर्थडे विश भी किया है।
अच्छा मेरे को अब समझ आया। ओहो।
तो कुल हम ये सेशन शायद यहाँ पे खत्म कर सकते हैं क्योंकि
यस
हाँ जी सर।
जिसने जिसने भी बधाई दी है तो हर किसी को सर रिप्लाई नहीं दे पाते पाएँगे और दस दिन लेंगे आपको रिप्लाई देने में।
यस
लेकिन हमारे Kalaarambh के तरफ से सबको थैंक यू जो आपने इतना प्यार दिखाया, आज के सेशन के साथ जुड़े, उनकी बातें सुनी, पोर्ट्रेट देखा और काफी मुझे नहीं पता था कि इतना हम जस्ट सोच रहे थे कि जस्ट एक Kalaarambh फैमिली आएँगे तो केक काटेंगे, बातें करेंगे, लेकिन कूल्स का एक अच्छा आइडिया था कि नहीं बोले सर सबको बुला लेते क्योंकि बहुत सारे प्यार करने वाले भी लोग हैं। तो हमेशा कूल्स हमें गाइड करता है क्या क्या चीजें करना है। तो उससे
अरे सर कुछ भी।
कुछ भी नहीं, मतलब हम ये कहना चाह रहे कि आप कोई भी रहे तो सुझाव दे सकते हैं हमें, ऐसा नहीं कि हम सुनते नहीं है। जो जो भी चीज आप कोई भी छोटा रहे बड़ा रहे तो Kalaarambh सबका सुनेगा। <laughs>
और इस तरह से आ, प्यार की वजह से हमारी जिम्मेवारी जो और बढ़ते जा रहा है। तो थैंक यू सो मच, आप लोगों का बहुत बहुत प्यार है और इस तरह से हम काम करते रहेंगे, अच्छा करने की कोशिश करेंगे। और थैंक यू सो मच दिल से।
Thank you so much.
Thank you sir, happy birthday एक बार फिर से।
Thank you sir.
Thank you sir, happy birthday.
Thank you sir, happy birthday.
चलिए एक घंटा फैमिली के साथ हो जाए आपका। <laughs>
Achintya sir, happy birthday.